सुरेन्द्र मोहन पाठक। कहर विमल 43। विमल का विस्फोटक संसार, विमल सीरीज का 43वां तोहफा पार्ट 1। विमल 42, 43, 44, 45 सभी novel में प्रिंटिंग मिस्टेक्स है जिसको हमने ठीक करने का प्रयास किया है। हो सकता है कि कुछ गलतियां रह गई हो, कृपया इग्नोर करें। हमसे जो बेहतर हो सका वो हमने किया है। इस novel की फरमाइश के लिए कमेंट किया है डॉक्टर प्रदीप सिंह डालीवाल, विजय भूषण त्यागी, पवन त्रिपाठी, आकाश पंडित, परमिंदर सिंह, रजनी साहू सक्ती से, संदीप विश्वकर्मा नेपाल कपिलवस्तु जिला से, विजय अरोरा फरीदाबाद, मजहर हुसैन, अफजल अंसारी मेरठ सिटी यूपी, जय प्रकाश, शिव तांडव गोंडा उत्तर प्रदेश, राजा ठाकुर बुलंदशहर उप, शंकर गुप्ता डुमरी शहाबगंज चंदौली यूपी, प्रकाश कुमार बक्सर बिहार, फाल्गुनी पटेल कुर्ला वेस्ट मुंबई, गुरिंदर भट्टी। रिकमेंडेशन: अगर आप कुछ एकदम नया शानदार खाना बनाने या खाने के शौकीन हैं तो the recipe blogger पर जाएं। यहाँ रोज नई नई रेसिपीज अपलोड की जाती है, तो तुरंत जाकर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। डिस्क्लेमर: यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन: सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियोबुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल your book reader को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को एल के सब्सक्राइब भी करें। अगर कह हमारे दूसरे चैनल्स के तरह इस चैनल में NVH को प्रॉब्लम हो तो आप हमसे जुड़े रही। LNK डिस्क्र PT on me N. हाँ, आपको हमारे वीडियोस में कुछ सिंबल साइंस की साउंड सुनाई देते होंगे, जैसे कि प्लस, हश। इनको इग्नोर करें, ये हमारे बुकमार्क्स है, रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं। वीडियो लंबी होने के कारण कुछ रह जाते हैं जिन पर काम किया जा रहा है। जहां आपको एस्ट्रिस्क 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 साउंड आएगा, इसका मतलब वहां सीन चेंज हुआ है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें।
तो आइए सुनते हैं। सुरेंद्र मोहन पाठक कहर विमल 43 पार्ट 1। 2 अक्टूबर सोमवार। ऑफिस जाने को तैयार विमल ब्रेकफास्ट टेबल पर मौजूद था और खामोशी से नाश्ता कर रहा था। कितनी ही देर से सामने बैठी नीलम ने अपलक उसे देखा। उसने सिर न उठाया तो वो बोली, क्या बात है सरदार जी, तबीयत तो ठीक है? मुझे सरदार मत बोला कर। विमल झुंझलाया, पहले भी कई बार बोला, मैं यहाँ कौन हूँ, कश्मीरी ब्राह्मण, कोई सरदार जी सुनेगा तो क्या कहेगा? यहाँ कौन सुनेगा? अरे दीवारों के भी कान होते हैं। होते होंगे, जुबान तो नहीं होती। बहुत स्मार्ट हो गई है। सोबत का असर है जी, मेरा सरदार स्मार्ट है तो, मेरा मतलब है सरताज स्मार्ट है तो। बस कर, मेड को भूल गई, वो सुनती हो सकती है। ओ, फिर तो सॉरी। आई बड़ी अंग्रेज। पर मेरी बात तो तुमने बीच में ही गुम कर दी। कौन सी बात? आज बहुत गुमसुम हो। मैं पूछ रही थी तबीयत तो ठीक है? तबीयत को कुछ नहीं हुआ, वो ठीक है, मन ठीक नहीं है। क्यों भला? मार्केट का कल वाला नजारा नहीं भूलता। जेहन पर उस लड़की की परेशान सूरत उभरती है, उस शैतान की औलाद लड़के की धृष्ट गुस्ताख सूरत उभरती है तो मन आंदोलित हो उठता है। भूल जाओ सब, आजकल बड़े शहरों की ये रोजमर्रा की बातें हैं। तू ना रोकती तो उस चांडाल को ऐसा सबक सिखाता कि। फिर शुरू हो गए। उसको कोई सबक सिखाने से पहले खुद अपना सबक याद करो, जो ऐसे मौकों पर जोश खाते हो तो भूल जाते हो। क्या कह रही है ये? विमल भौचक्का सा बोला, तू ही बोल रही है ना? नहीं, बेडरूम से टीवी की आवाज आ रही है। लेक्चर देना कब से सीख गई? सिखा दिया सधवा होते हुए विधवा की जिंदगी जीने ने। Shut up. क्यों, कुछ गलत कह दिया मैंने?
ऐसी बातें ठीक भी हो तो नहीं सुननी मैंने, जो आज्ञा। प्राणनाथ, अब उठो, 9 बजने को है। ओ और वापसी में गुरुद्वारे मत्था टेक कर आना, मन निर्मल हो जाएगा, आंदोलित भावनाएं शांत हो जाएंगी। कमाल है, साली मिडिल फेल, कैसी फैंसी लफरफाजी झाड़ रही है। पास 100 बार कहा। विमल हंसा। फिर उसने उठकर अपना ब्रीफकेस संभाला और बाहर की ओर बढ़ा। नीलम चौखट तक उसके साथ आई। विमल ने बाहर कदम रखा तो वो चौखट पर ही ठिठक गई। मैंने सुना है, वो विनोदपूर्ण स्वर में बोली, बाहर के मुल्कों में साहब लोग जब ऐसे सुबह घर से रवाना होते हैं तो अपनी मेम के गाल पर थूक लगा के जाते हैं। माँ का सिर सुना है। विमल की हंसी निकल गई। अरे मिडिल फेल, बीवी को गुडबाई किससे नवाज के जाते हैं? किससे? थूक से? KISS किससे? अब तेरे को KISS नहीं समझ में आना, साली हिंदी मीडियम। अब एकाएक विमल ठिठका। क्या हुआ? नीलम सशंक भाव से बोली। विमल ने खामोशी से सामने कोठी के आयरन गेट से पार सड़क पर इशारा किया। नीलम ने उसकी निगाह का अनुसरण किया तो पाया वहां एन गेट के सामने एक स्टील ग्रे कलर की वरना खड़ी थी, जिसकी वहां मौजूदगी के दौरान विमल कोठी के भीतर खड़ी अपनी रिट्ज कार बाहर नहीं निकाल सकता था। दोनों आयरन गेट के करीब पहुंचे। मैं इस कार को पहचानती हूँ, नीलम बोली। विमल की भवें उठीं। है, देर रात लौटता है तो गाड़ी कहीं भी खड़ी कर देता है। कहीं भी क्यों? उनके पास 3 गाड़ियां हैं, हमारी तरह भीतर गैराज नहीं है उनके यहाँ, इसलिए उन्हें पार्किंग की प्रॉब्लम है। तू तो बहुत कुछ जानती है आस पड़ोस के बारे में। क्या बड़ी बात है, 2 महीने हो गए यहाँ रहते। ठीक। त्रिपाठी 6 नंबर। क्या इरादा है? जाके बात करता हूँ ना। सुनो, जाने दो। क्या ऑफिस जाना जाने दूं? छुट्टी कर लूं आज, क्योंकि पड़ोसी की नालायकी बल्कि धांधली की वजह से मैं अपनी गाड़ी बाहर नहीं निकाल सकता। नहीं तो कैब बुला लो। विमल ने अपलक उसकी तरफ देखा। प्लीज।
विमल एक क्षण हिचका, फिर उसने सहमति में सिर हिलाया। नीलम ने चैन की सांस ली। अगले दिन फिर वही हुआ। सुबह विमल का ऑफिस जाने का वक्त हुआ तो उसने वही वरना फिर अपने आयरन गेट पर खड़ी पाई। मैं कल शाम जब लौटा था। विमल भुनभुनाता सा बोला, तब तो ये यहाँ नहीं थी, दोपहर बाद किसी वक्त गई थी। नीलम धीरे से बोली, बात करनी थी, मुझे पता ही नहीं लगा था कब गई थी। अंदाजन बोला कि दोपहर के बाद गई थी क्योंकि तब सब्जी वाले की आवाज सुनकर मैं बाहर निकली थी। अब क्या करूं मैं? आज भी कैब बुलाऊं? प्लीज। आज मैं निगाह रखूंगी, आज मैं बात करूंगी। ठीक है। कुछ ठीक न हुआ। उससे अगले दिन भी वरना वहीं खड़ी थी। विमल का पारा चढ़ने लगा। तूने बात नहीं की कल? वो गुस्से से बोला। कोशिश की थी, नीलम दबे स्वर में बोली। क्या मतलब? मैं खास उसकी ताक में थी, वो छोकरा आया तो मैं बाहर निकली थी, लेकिन उसने तो मुझे बात करने का मौका ही नहीं दिया। मैं आवाज ही देती रह गई और वो गाड़ी लेकर निकल भी लिया। हूँ। त्रिपाठी 6 नंबर। हाँ, लेकिन अब खबरदार जो कहा कि कैब बुला लूं। नहीं। नीलम का स्वर और व्यग्र हुआ। मैं तो कह रही थी। अरे क्या कह रही थी? साफ बोल, मुझे पहले ही देर हो रही है। झगड़ा न करना प्लीज। विमल ने घूर कर उसे देखा। तुम्हें सूरज की कसम। विमल ने गहरी सांस ली, फिर असहाय भाव से सहमति में गर्दन हिलाई। आयरन गेट को धकेलकर वो बाहर निकला और सड़क पर दाईं ओर आगे बढ़ा। 6 नंबर एक दो मंजिला कोठी थी, जिसके सामने जैसे तैसे 3 कारें पहले से खड़ी थी। 3। उसने देखा कोठी के आयरन गेट के पहलू में एक चिट्ठी डालने के काम आने वाला लंबा झरोखा था, जिसके नीचे पीतल के अक्षरों से जड़ी ग्रेनाइट की एक स्लैब तिरछी लगी हुई थी, जिस पर दर्ज था Chintamani Tripathi, government contractor, D6, model town.
बंद आयरन गेट पर स्टूल पर बैठा एक वर्दीधारी वॉचमैन मौजूद था। मैं 9 नंबर से हूँ, अरविंद कौल। विमल बोला। जरा त्रिपाठी जी को बुला दो। वो तो इस वक्त नहीं बुल सकते। वॉचमैन बोला। क्यों? फैमिली के साथ ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, उठ के कैसे बाहर आएंगे? तो भाई मेरे को उनके पास ले चल। वॉचमैन ने उस बात पर विचार किया, फिर उठकर आयरन गेट खोला और भीतर को बढ़ा। विमल उसके पीछे हो लिया। वॉचमैन उसे एक भव्य डाइनिंग रूम में लेकर आया जहां एक विशाल डाइनिंग टेबल के गिर्द परिवार के बच्चे, बड़े कई सदस्य बैठे ब्रेकफास्ट कर रहे थे। उनमें से एक कोई 55 साल का रौबदार शक्ल सूरत वाला व्यक्ति था, जिसने सबसे पहले सिर उठाया और अप्रसन्न भाव से बोला, क्या है? ये पड़ोस से हैं। वॉचमैन विनयशील स्वर में बोला, आपसे मिलना चाहते हैं। तो यहाँ क्यों ले आया? देखता नहीं ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। साहब, मैंने सोचा कि कोई जरा सी बात होगी इसलिए। खैर, अब ले आया तो ठीक है, देखते हैं, तू जा। वॉचमैन वहां से रुखसत हो गया। कौन हो भाई? पीछे उम्रदराज शख्स बोला। क्या चाहते हो? मेरा नाम अरविंद कौल है जनाब। विमल विनयशील स्वर में बोला, मैं 9 नंबर में रहता हूँ। तो? वो शख्स उतावले स्वर में बोला, तो आपकी गाड़ी मेरी कोठी के आयरन गेट के आगे खड़ी है। तो क्या आफत आ गई? कल भी खड़ी थी, परसों भी खड़ी थी। अरे भाई, तो क्या आफत आ गई आज, कल या परसों? आफत कोई नहीं आ गई जनाब, लेकिन बात यह है कि मैं अपनी गाड़ी भीतर से बाहर नहीं निकाल सकता। 2 दिन इसी विघ्न की वजह से मुझे कैब बुलानी पड़ी। मैं रोज रोज कैब नहीं बुला सकता। मैं नौकरी पेशा आदमी हूँ, मेरा फिक्स्ड टाइम पर ऑफिस पहुँचना जरूरी होता है। मुझे देर हो रही है। तो हम क्या करें? आपकी वजह से देर हो रही है। क्या चाहते हो?
चाहता क्या हूँ? बताया तो है। मेरे गेट पर से अपनी गाड़ी हटाइए ताकि मैं। यार, तुम तो खड़े घोड़े पर सवार हो, ऐसे होता है कहीं? अब ब्रेकफास्ट भी नहीं करने दोगे? इतने सख्त हाकिम हो। जनाब, मैं हाकिम नहीं हूँ, मैं तो। हुक्म तो हाकिम की तरह ही दंदना रहे हो। दरख्वास्त कर रहा हूँ, दरख्वास्त कर रहा हूँ। ठीक है, ठीक है, ब्रेकफास्ट से निपट कर करते हैं कुछ। जनाब, मैंने ऑफिस पहुंचना है, मुझे देर। तो क्या करें? ब्रेकफास्ट छोड़ दें? मैंने तो ऐसा नहीं कहा। कह लो, एक तो घर में घुस आए और आकर सिर पर सवार हो गए, ऊपर से। मैं नहीं घुस आया, आपका वॉचमैन मुझे यहाँ लाया। अब वॉचमैन ही बाहर ले जाएगा तो जाओगे? विमल का चेहरा तमतमाने लगा। झगड़ा न करना। नीलम की चेतावनी उसके जेहन में गूंजी। उसने सप्रयास अपने भड़कने को तत्पर मूड पर काबू किया। गली सबकी साझी होती है। उम्रदराज शख्स के बाजू में बैठा एक नौजवान लड़का तमक कर बोला, क्या बोला? विमल ने घूर कर उसे देखा, हियरिंग में कोई प्रॉब्लम है क्या? तुम शायद अरमान हो, जिसकी वो वरना है जो मेरे आयरन गेट के सामने खड़ी है। कैसे जाना? कल भी खड़ी थी, परसों भी खड़ी थी। अरे कैसे जाना कि मैं अरमान हूँ? तुम्हारी एरोगेंस से जाना, तुम्हारी गुस्ताख बदअखलाक जुबान से जाना। वो हड़बड़ाया। ज्यादा जुबानदराजी की जरूरत नहीं है। फिर पूर्ववत तमक कर बोला, हमारी कोठी के आगे भी किसी की गाड़ी खड़ी है, वो हट जाए फिर हम भी हटा लेंगे। कब? जब भी वो गाड़ी हटेगी। मैं इतना इंतजार नहीं कर सकता। तो मत करो। नहीं करूंगा, आप अभी अपनी गाड़ी हटा लोगे तो क्यों करूंगा भला? अरे क्या सचमुच में बहरे हो? बोला न कि पहले वो गाड़ी जो पता नहीं कौन साला। वो ठिठका। उसने बगल में बैठे उम्रदराज शख्स की तरफ देखा जो अब प्रत्यक्ष था कि उसका पिता चिंतामणि त्रिपाठी था।
पता नहीं, युवक भुनभुनाया, गाड़ी इस गली की भी है या नहीं। मुझे पता है, विमल धीरज के साथ बोला, मुझे पता है, वरना तुम्हारी है और वो मेरा रास्ता रोक रही है। अब जरा चलो और उसे हटा लो ताकि मैं ऑफिस जा सकूं। अच्छा, पिता व्यंग्यपूर्ण भाव से बोला, तुम्हारे कहने से ये ब्रेकफास्ट छोड़ दे। जनाब, आप मेरी प्रॉब्लम भी तो समझो। समझी है, ब्रेकफास्ट से फारिग हो ले, फिर करते हैं कुछ। टलो अब। टलू? वो अपनी कोठी पर लौटा। क्या हुआ? तब भी बरामदे में खड़ी नीलम ने व्यग्र भाव से पूछा। विमल ने बताया, हे भगवान। नीलम हैरानी से बोली, ऐसे पेश आए वो तुम्हारे साथ। ब्रेकफास्ट पर बैठे थे, अदब होता तो घर आए मेहमान को ब्रेकफास्ट ऑफर करते। अदब तो दिखाया नहीं, ऊपर से बदतमीजी करने लगे। पैसे की गर्मी हो तो अहंकार आ ही जाता है, जब अहंकार आता है तो बदतमीजी साथ लेकर आता है। अब क्या करोगे? इंतजार। मुझे कोई ऐतराज नहीं, लेकिन मुझे लगता है अपनी ताकत बताने के लिए वो जानबूझकर गाड़ी हटाने में देर करेंगे। आज फिर कैब बुला लो प्लीज। तुम्हारा नाम क्या है? पहले कुछ और ट्राई करता हूँ, ट्राई नाकाम रही तो कैब बुला लूंगा। क्या ट्राई? क्या करोगे? अभी सामने आता है। कोई फसादी काम न करना। अरे नहीं भाई, वादा है घरवाली से, वादा खिलाफी कैसे करूंगा? हाँ, याद रखना ये बात, याद है बीबी नीलम कौरे। विमल ने जेब से अपना मोबाइल निकाला और अजीत लूथरा को कॉल लगाई। शाम को विमल घर लौटा। 6 नंबर वालों का वॉचमैन शायद उसी के लौटने की ताक में था। उसकी कार को पहचानते ही वो कोठी के भीतर को भागा। विमल ने हॉर्न बजाया।
मेड ने कोठी से बाहर निकलकर आयरन गेट खोला तो विमल ने कार को भीतर ले जाकर खड़ा किया। वो कार से बाहर निकलकर अभी बरामदे की ओर बढ़ा ही था कि दंदनाता हुआ चिंतामणि त्रिपाठी वहां पहुंच गया। विमल ठिठका। प्रश्नसूचक नेत्र से उसने त्रिपाठी के गुस्साए चेहरे की तरफ देखा। हमारी गाड़ी का क्या किया? त्रिपाठी सूरत से मैच करते गुस्से से बोला। आपकी गाड़ी? जानबूझकर अनजान बनता विमल बोला, वरना नहीं जो सुबह यहाँ बाहर खड़ी थी। कहाँ गई वो? मुझे क्या मालूम कहाँ गई। आपकी गाड़ी की आपको खबर हो। जब वो यहाँ गेट के आगे खड़ी थी तो तुमने अपनी गाड़ी कैसे निकाली? जब मैंने अपनी गाड़ी निकाली थी तो वो गेट के आगे नहीं खड़ी थी। कहाँ गई? मुझे क्या पता कहाँ गई। आपके बालक ने हटा ली होगी। आप बोल तो रहे थे ब्रेकफास्ट से फारिग होकर उस बाबत करेंगे कुछ। हमने कुछ नहीं किया था। ब्रेकफास्ट से फारिग होकर जब अरमान यहाँ आया था तो गाड़ी यहाँ नहीं थी। कहाँ गई? अरे मैं तुमसे पूछ रहा हूँ। मुझे इस बाबत कुछ नहीं मालूम। मैं तो सुबह 9 बजे का निकला, अभी लौटा हूँ। यही तो मैं पूछ रहा हूँ कि निकले कैसे? गाड़ी से लौटे हो तो जाहिर है कि गाड़ी से ही गए थे, कैसे निकाली? मैंने अर्ज किया न जनाब कि जब मैंने भीतर से गाड़ी निकाली थी तो बाहर वरना नहीं थी, वरना मैं गाड़ी निकाल ही न पाया होता। नहीं थी तो कहाँ गई? हमने तो नहीं हटाई थी, तो किसने हटाई? यही तो मैं जानना चाहता हूँ। आपने नहीं हटाई तो एक ही बात हो सकती है। क्या उठ गई? क्या चोरी हो गई? क्या ये नहीं हो सकता, इधर कभी कोई कार चोरी की वारदात नहीं हुई। जनाब, कभी तो पहल होनी ही होती है। बिल्कुल नई थी, अभी पिछले महीने ही ली थी। कारजैकर्स नई और हाई एंड कार्स पर ही घात लगाते हैं, चोरी हो गई। वो अनिश्चित भाव से बड़बड़ाया। और क्या हो सकता है? आपको थाने जाके चोरी की रपट लिखानी चाहिए।
अरमान बोल रहा था ऐसा, लेकिन मैं पहले तुमसे बात करना चाहता था। मेरे से बात कर ली है आपने, अब तुमने वाकई हमारी कार के साथ कोई करतब नहीं किया? अरे जनाब, मैं क्या करतब कर सकता था? गिली गिली करके कार को गायब कर सकता था? क्या कर सकता था बताइए? उससे जवाब देते न बना। कर सकता होता तो पहली बार ही न करता। तो वो फिर बोला, जब तुमने अपनी कार निकाली थी तो हमारी वरना बाहर नहीं थी? ये भी कोई पूछने की बात है, वरना बाहर होती तो मैंने अपनी कार कैसे निकाली होती? यूं कार निकालना मुमकिन होता तो मैं क्यों फरियादी बनकर आपके वारे गया होता और फटकार खाकर लौटा होता? ऐसी कोई बात नहीं थी, हम ब्रेकफास्ट बीच में नहीं छोड़ सकते थे, बस। ठीक ठीक, तो कब निपटे थे? तुम्हारी आमद पर तो बस अभी बैठे ही थे डाइनिंग टेबल पर, 15-20 मिनट तो लगते ही हैं न निपटने में। फिर जाएं या न जाएं विचारने में भी वक्त लगा होगा। वो सकपकाया, उसने तनिक बेचैनी से पहलू बदला। बहरहाल ब्रेकफास्ट से फारिग होकर आप जब यहाँ आए तो आपकी वरना यहाँ नहीं थी। अरमान आया तब कार यहाँ नहीं थी। हाँ, बहुत आगबगुला हुआ, वो तो तुम्हें ही जिम्मेदार ठहरा रहा था। खामखा, मैं चाहता भी तो क्या कर सकता था? हूँ। आप भीतर आइए और हमें मेहमानवाजी का मौका दीजिए। मेरी बीवी कॉफी बहुत अच्छी बनाती है, एंड कैफे कॉफी डे जैसी। नहीं, मैं थाने ही जाता हूँ। जनाब, जब सुबह से नहीं गए तो थोड़ी देर और सही। नहीं, जाता हूँ मैं, लेकिन एक बात गौर से सुन लो। सुनाइए। मुझे नहीं पता कार के साथ क्या हुआ, लेकिन जो हुआ उसमें तुम्हारा जरा सा भी हाथ निकला तो क्या? तो तुम्हारी खैर नहीं। विमल ने जिस्म में झुरझुरी दौड़ गई होने का अभिनय किया। मैं सरकारी ठेकेदार हूँ और मेरा छोटा भाई इसी इलाके से एमएलए है। दिल्ली सरकार में मेरी एन टॉप तक पहुंच है और हम ऐसी टॉप तक पहुंच वालों के पड़ोसी हैं। अभी आई बात समझ में। महिमा घटी समुद्र की, रावण बसा पड़ोस। क्या बोला?
कुछ नहीं तो आप हमें टॉप की पहुंच के साथ कॉफी शेयर करने का मौका नहीं देंगे। अभी थाने जाना है, फिर कभी देखेंगे। Welcome any time. वैसे गाड़ी इंश्योर्ड तो थी ना? फुल्ली इंश्योर्ड थी, अभी पिछले महीने तो ली थी। आजकल तो फुल इंश्योरेंस के बिना गाड़ी शोरूम से निकाली ही नहीं जा सकती। सॉरी, मैं भूल गया था। फिर क्यों फिक्र करते हैं, बीमा कंपनी पूरा पैसा लौटाएगी। अरे पैसे की किसे फिक्र है साले, बैंक अकाउंट भरे पड़े हैं, लॉकर भरे पड़े हैं। हैरान करने की बात तो ये है कि किसी ने चिंतामणि त्रिपाठी की मूंछ का बाल उखाड़ने की कोशिश की, जो सरकारी ठेकेदार है, जिनका भाई एमएलए है, जिनका चाचा, ताया, मामा, फूफा मंत्री है। अभी नहीं है तो हो जाएगा, एमएलए भाई ही मंत्री हो जाएगा। बधाई। वैसे करते क्या हो? प्राइवेट जॉब करता हूँ, केजी मार्ग पर गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन करके एक कंपनी है, उसमें अकाउंट्स ऑफिसर हूँ। बस। फिर भी इतने ठाठ है। विमल ने खामोशी से जनाब ओ तो मालिक हो, फिर भी कहते हो ठाठ नहीं है। अकाउंट्स ऑफिसर की कोई 6-7 फिगर सैलरी तो होती नहीं होगी। फिर भी मेरे ख्याल से आप कॉफी पी ही लीजिए। कॉफी? वो हड़बड़ाया नहीं, जाता हूँ। थाने? और कहा? Wish you all the best. वो चला गया। भीतर का दरवाजा खोलकर नीलम ने बरामदे में कदम रखा। गया? वो बोली। हाँ, साफ धमकी दे के गया, अपनी मौत का सामान करके गया।
जोश नहीं खाना सरदार जी, ठंड रखो, रखो ही नहीं रखे रहो। यूं जोश खाओगे तो उसी दुनिया में पहुंच जाओगे जिसमें वापस कदम न रखने का अहद लेकर दिल्ली आए हो और गृहस्थ बने वाइट कॉलर जॉब कर रहे हो। अभी कितनी बार और ये बात याद दिलानी पड़ेगी तुम्हें? वो आया अपनी मौत का सामान करने, क्योंकि नहीं जानता तुम कौन हो, लेकिन तुम तो जानते हो तुम कौन हो। White collar employee. बल्ले, कैसे कैसे फैंसी फ्रेज सीख गई है साली, मिडिल फेल पास, 100 बार समझाया है। अच्छा अच्छा, अब भीतर चल और चाय की शक्ल दिखा। उसको तो कॉफी ऑफर कर रहे थे, बोल रहे थे मैं कैफे कॉफी डे से बढ़िया कॉफी बनाती हूँ। बढ़िया नहीं, अपने मोमिया मिट्ठू कैफे कॉफी डे जैसी। और इसलिए बोल रहा था क्योंकि मालूम था कि ऑफर कबूल नहीं होने वाली थी। जिसने अपने घर पर मुझे बैठने तक को न बोला, उसका यहाँ मेहमानवाजी पर कोई दावा बनता था। उसे रावण बोला तो कौन सा उसकी समझ में आ गया। ऐसी भड़काऊ बातें भी न किया करो। मंजूर मालको, मंजूर। विमल चाय से फारिग हुआ ही था कि एक हवलदार वहां पहुंच गया। आपको थाने तलब किया गया है, वो सहज भाव से बोला। उसका आगमन अनपेक्षित नहीं था, फिर भी विमल ने पूछा, वजह? आप पर एक कार की चोरी की जवाबदारी है। ओ, सड़क पर चलो, मैं गाड़ी निकालता हूँ। मैं जीप लाया हूँ। गुड। विमल उसके साथ हो लिया। थाने में हवलदार ने उसे SHO Ajit Luthra के ऑफिस में पहुंचाया, जहां भुनभुनाता सा चिंतामणि त्रिपाठी पहले से मौजूद था। बिराजिए। बिना विमल से निगाह मिलाने का उपक्रम किए लूथरा बोला। विमल त्रिपाठी के पहलू में एक विजिटर्स चेयर पर बैठ गया। ये चिंतामणि त्रिपाठी है, बड़े कॉन्ट्रैक्टर हैं, रुतबे और रसूख वाले आदमी हैं, आपके पड़ोस में रहते हैं, मालूम होगा। मैं इनकी सूरत से वाकिफ हूँ, विमल सहज भाव से बोला। गुड। आज सुबह आपकी कोठी के सामने से इनकी नई वरना कार चोरी हो गई है, मेरी कोठी के सामने से। विमल की भवें उठी।
इनके सुपुत्र अरमान त्रिपाठी बीती रात बहुत लेट, कोई रात 1:30 बजे घर लौटे थे। कहते हैं तब और कहीं पार्विफक के लिए जगह नहीं थी। मुझे अपनी कोठी के आयरन गेट के सामने खड़ी एक स्टील ग्रे कलर की वरना की खबर है। इन्हीं की थी। 9 बजे तक वो वहां थी। थोड़ी देर बाद ही जब मैं ऑफिस के लिए रवाना होने लगा था तो वो वहां नहीं थी। करेक्ट। ये कहते हैं कि इनकी गाड़ी के वहां खड़ा होने पर ऐतराज जताने आप इनके घर पहुंच गए थे, जहां ब्रेकफास्ट के लिए बैठी फैमिली को आपने डिस्टर्ब किया था। आपकी बात का फर्स्ट हाफ ठीक है, सेकंड हाफ गलत है। मैं पहुंच नहीं गया था, इनके वॉचमैन ने बाकायदा मुझे वहां पहुंचाया था, एस्कॉर्ट किया था। मेरी आमद से अगर ये डिस्टर्ब हुए थे तो जिम्मेदार अपने वॉचमैन को ठहराएं। बहरहाल वो मुद्दा नहीं है। मुद्दा ये है कि इनकी कार चोरी चली गई है और ये समझते हैं कि ये आपकी कोई कारस्तानी है। कारस्तानी? हरकत, मूव, आप क्या कहते हैं इस बारे में? ये मुझे चोर ठहरा रहे हैं। चोर नहीं ठहरा रहे, लेकिन इन्होंने शक जाहिर किया है कि आप इस सिलसिले में कुछ जानते हैं। क्या? आप बताइए। मैं क्या बताऊं, सिवाय इसके कि कार वहां थी और फिर नहीं थी। क्यों नहीं थी? त्रिपाठी भड़का, कहा गई। कोई नजूमी ही बताएगा जनाब, जो कि मैं नहीं। आपको कार की वहां मौजूदगी से प्रॉब्लम थी, फिर वो प्रॉब्लम अपने आप ही रफा हो गई। क्यों कर हुआ ऐसा? निजामुद्दीन के इलाके के एक मुअज्जिज मौलाना को मैं जानता हूँ जो अल्लाह वाले फर्द हैं और माने हुए नजूमी हैं। मेरी राय में इस बारे में आप उनसे मशवरा फरमाइए। इंस्पेक्टर साहब ये बात को मजाक में ले रहे हैं। आप बात को मजाक में ले रहे हैं जो समझते हैं कि मैंने फूंक मारी और कार गायब हो गई। कुछ तो किया आपने। कहिए, चोरी की, दो टूक कहिए, बतौर गवाह इंस्पेक्टर साहब के सामने कहिए, फिर डिफेमेशन ऑफ कैरेक्टर के केस में कोर्ट के अपने नाम समन का इंतजार कीजिए। वो हड़बड़ाया।
फिर वहां भी जज को बताइएगा कि आप बड़े सरकारी ठेकेदार हैं, आपका भाई एमएलए है और मंत्री बनने वाला है और आपके बैंक अकाउंट, लॉकर सब पैसे से भरे पड़े हैं। इतने से ही जज पर आपका ऐसा रौब गालिब होगा कि वो डिफेमेशन के गंभीर केस में आपकी जवाबदेही की कोई जरूरत ही नहीं समझेगा। वो और हड़बड़ाया। उसने बेचैनी से पहलू बदला और पनाह मांगती निगाह से लूथरा की तरफ देखा। हाई एंड वरना का 1.25 मीट्रिक टन के करीब वजन होता है, लूथरा बोला। क्रेन के बिना वो कहीं से नहीं हटाई जा सकती। मिस्टर कॉल एकाएक उसके निगरे में एक धूर्त भाव आया जिसे सिर्फ विमल ने देखा और गायब हुआ। आपके पास क्रेन है? नहीं, विमल बोला। तो ट्रक? नहीं। लूथरा ने त्रिपाठी की तरफ देखा। ऐसी चीजों का खुद मालिक होना जरूरी नहीं होता। त्रिपाठी सख्ती से बोला, बावक्त जरूरत उन्हें तलब भी किया जा सकता है। ऑब्स्ट्रक्शन हटवाने के लिए? विमल बोला, हाँ, जो कि ऑफेंस है, जिसका चालान होता है, जुर्माना होता है। होता होगा। होगा नहीं त्रिपाठी जी, है। लूथरा बोला, obstruction is a punishable crime. अगर किसी की गाड़ी पड़ोसी की इजी एक्सेस को ऑब्स्ट्रक्ट करती है, पड़ोसी 00 पर उसकी कंप्लेंट करता है, तो बाजरिया ट्रैफिक पुलिस वो गाड़ी वहां से हटाई जा सकती है। इन्होंने यही किया होगा। ऐसी गाड़ी उठवा के थाने लाई जाती है। आज सुबह से यहाँ तो कोई वरना नहीं लाई गई। मैं कुछ नहीं जानता, त्रिपाठी झुंझलाया। मैं बस इतना जानता हूँ कि मेरी नई वरना कार गायब है और उसके गायब होने में किसी न किसी तरह से इनका कोई हाथ है। क्या हाथ है? ट्रैफिक पुलिस से मिली भगत के तहत इन्होंने वो गाड़ी बेच खाई? ये तो मैंने नहीं कहा। कहिए, फिर रिटर्न कंप्लेंट लिखवाइए, मैं इनको अभी हिरासत में लेता हूँ। मैं बात इतनी नहीं बढ़ाना चाहता। बात तो आप बढ़ा चुके, आप इन्हें चोर ठहरा रहे हैं और कहते हैं बात नहीं बढ़ाना चाहते। आप ये न भूलें कि मेरा भाई इस इलाके का एमएलए है। अगर पुलिस से बेहतर एमएलए साहब आपके काम आ सकते थे तो वहीं जाना था, यहाँ क्यों चले आए? त्रिपाठी से जवाब देते न बना। अब अपनी गलती सुधार लीजिए, अब चले जाइए उनके पास। हाँ, विमल बोला।
शायद वो तीसरा नेत्र खोले और जान जाए कि आपकी गायबशुदा कार कहाँ खड़ी थी। तुम चुप रहो जी, त्रिपाठी भड़का बात नहीं कर रहा। ये मेरे लिए अच्छी खबर है। विमल इंस्पेक्टर की तरफ घूमा। अब मेरे लिए क्या हुक्म है? लूथरा ने त्रिपाठी की तरफ देखा। त्रिपाठी परे देखने लगा। आज सुबह लूथरा विमल से संबोधित हुआ, आपने ऑब्स्ट्रक्शन की कोई कंप्लेंट नंबर पर दर्ज कराई थी? नहीं, विमल बोला। आप इनकी गुमशुदा कार के बारे में कुछ जानते हैं? नहीं। जा सकते हैं। विमल उठ खड़ा हुआ। Thank you. आप भी। लेकिन त्रिपाठी हड़बड़ाया। लूथरा पांडे से बोला, मेरी कार चोरी की कंप्लेंट तो दर्ज हुई नहीं। वो कंप्लेंट अभी दर्ज नहीं हो सकती। ऐसे मामलात में एक पहले से तयशुदा अरसे तक कार की रिकवरी का इंतजार किया जाता है। ऐसा न हो पाया होने की सूरत में ही चोरी की कंप्लेंट रजिस्टर की जाती है। आप अगले हफ्ते आइए, तब देखेंगे क्या किया जा सकता है आपकी कंप्लेंट की बाबत। अभी आप जा सकते हैं। आप मेरे साथ ऐसे पेश नहीं आ सकते। मेरा भाई LLA है, मंत्री बनने वाला है, बता चुके हैं आप। तो फिर आप क्या बुरा पेश आ रहा हूं मैं आपके साथ? आपकी बात पूरे धीरज के साथ सुनी न मैंने। आपकी मांग पर, नाजायज मांग पर मिस्टर कॉल को वारफुटिंग पर यहाँ तलब किया न मैंने। कार चोरी से ताल्लुक रखता कायदा कानून आपको समझाया न मैंने। ये सब करने में बुरा कहाँ पेश आया मैं आपके साथ? त्रिपाठी से जवाब देते न बना। वो एकाएक उठ खड़ा हुआ और बिना लूथरा ने कोई कलाम किए घूमा बाहर की ओर बढ़ा। कार बरामद हो गई तो आपको खबर पहुंचानी होगी। पीछे से लूथरा ने आवाज लगाई, अपना मोबाइल नंबर छोड़ कर जाइए। उसने जेब से एक विजिटिंग कार्ड बरामद किया और उसे लूथरा की टेबल पर उछाल दिया। अब आप यहाँ क्या कर रहे हैं? लूथरा हंसी दबाकर विमल से बोला, आप भी तो जाइए, वही जीप आपको छोड़ आएगी जो लाई थी। Thank you sir. Vimal थाने की इमारत से बाहर निकला।
त्रिपाठी एक शोफर ड्रिवन होंडा अकॉर्ड में सवार हो रहा था। विमल को देखकर वो ठिठका और बोला, एक बात सुनते जाओ बाबू साहेब। फरमाइए जनाब। विमल सहज भाव से बोला, मेरे से होशियारी महंगी पड़ेगी। मैंने तो कोई होशियारी नहीं की। अब फिर बहस शुरू न करो, बात का मतलब समझो और भली मनाओ। आपकी अपनी। वो कार में सवार हुआ। तत्काल कार वहां से रुखसत हो गई। पुलिस की जीप विमल के करीब पहुंची। एक मिनट, विमल जल्दी से बोला, मैं इंस्पेक्टर साहब से एक बात पूछना भूल गया। ड्राइविंग सीट पर बैठे हवलदार ने सहमति में सिर हिलाया। विमल वापस SHO के ऑफिस में पहुंचा। लूथरा की भवें उठीं। शुक्रिया अदा करने आया। विमल बोला, जो कि ठेकेदार के सामने ठीक न होता। शुक्रिया कैसा? लूथरा एक सशंक निगाह परे। मुझे तो खुशी है कि दरवाजे की ओर डालता बोला, मैं आपके किसी काम आया। फिर भी आपके एहसानों के बोझ से दबा मैं आपका खादिम हूँ जनाब, और ताजिंदगी रहूंगा। ये तो मामूली काम था, किसी बड़े काम के लिए आजमाइएगा, गोली की तरह करूंगा, भले ही वर्दी उतर जाए, भले ही जान चली जाए। ये विमल की वो कमाई थी जिसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता था। लूथरा जैसे और भी कितने लोग थे जो बावक्ते जरूरत खुशी खुशी उसके काम आते थे। वो विमल के वो हजार हाथ थे जिन पर विमल को फक था। फिर भी वो बोला, मैं मशकूर हूँ, मैं मशकूर हूँ जनाब कि आपने मुझे खिदमत का मौका दिया, वरना ऐसा कौन सा काम है जिसे आप खुद ही अंजाम नहीं दे सकते। अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता। गुस्ताखी माफ, ये मसल आप पर लागू नहीं, आप अकेले ही आसमान फाड़ सकते हैं, आंधी तूफानों से मुकाबिल खड़े हो सकते हैं, समुद्र से मोती निकाल सकते हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं। मैं गवाह हूँ। बहुत बढ़ा चढ़ा कर मेरा बखान कर रहे हो यार, कितना भी बढ़ा चढ़ा के करूँ काफी न होगा। लोग हादसों में मरते हैं, आपको तो पाला ही हादसों ने है। मैं अपनी गुज़श्ता जिंदगी को याद नहीं करना चाहता, मैं यहाँ अमन चैन से रहना चाहता।
इसी बात से तो त्रिपाठी जैसे लोग धोखा खाते हैं। लहरों को शांत देखकर समझ लेते हैं कि समुद्र में तूफान नहीं है। भाई के एमएलए होने की हूल दे रहा था। जी हाँ, लेकिन दिल्ली पुलिस पर ऐसी हूल का कोई असर नहीं होने वाला। दिल्ली पुलिस दिल्ली सरकार के मातहत नहीं है और हमें एन टॉप से शह है कि दिल्ली सरकार के नुमाइंदों को खास खातिर में नहीं लाना है। ओ गाड़ी का आखिर होगा क्या? क्या होना है? कल बरामद हो जाएगी। कहाँ से? रिज से, जहाँ की वो छोड़ी गई है। मालिक को उसकी बाबत खबर कर दी जाएगी। अपनी वो हरकत वो फिर दोहराएगा? उम्मीद तो नहीं। ऑब्स्ट्रक्शन की बाबत और उसके चालान की बाबत उसे बहुत अच्छी तरह से समझा दिया गया था। जल्दी तो नहीं भूल जाएगा सब कुछ। उसका लड़का धृष्ट है, देखेंगे उसे भी। आप किसी तरह की कोई फिक्र न कीजिए। अच्छा, तुम कहते हो तो। मैं पुरअसरार कहता हूँ। ओके, एक बात बताऊं, मेरी हेल्प तो मेरे अजीत लूथरा नाम के एक दोस्त ने कर दी। ऐसी नौबत आने पर और लोग क्या करते हैं? या दोस्त तलाशते हैं, या भुगतते हैं, या फिर पंगा लेते हैं। पंगा जिसका नतीजा सिर्फ उड़ावल होता है। एक मिसाल देता हूँ, यहाँ मॉडल टाउन में ही बी ब्लॉक में कोई दूसरे के घर के सामने की उसकी पार्किंग में अपनी कार खड़ी कर गया। उस शख्स ने कार के चारों पहियों की हवा निकाल दी। चारों की? जी हाँ। कार का मालिक आया, उसने वो नज़ारा देखा तो आपे से बाहर हो गया, लगा दरवाज़ा पीटने। मकान मालिक बाहर निकला तो उसने उसे गिरेबान से पकड़ लिया। दोनों में हाथ पाए होने लगी, जो आखिर इस अंजाम तक पहुंची कि कार वाले ने मकान मालिक के पेट में लंबा पेचकस घोंप दिया। पुलिस ने आकर मकान मालिक को फौरन अस्पताल न पहुंचाया होता तो एक्सेसिव ब्लीडिंग से ही मर गया होता हो। लेकिन जनाब, मैं जो बात कहना चाहता हूँ वो मकान मालिक के पंगे से ताल्लुक रखती है। ऑब्स्ट्रक्शन पर उसका गुस्सा जायज़ था, लेकिन गुस्से के हवाले जो हरकत उसने की वो तो जायज़ न थी। कार वाले को उसकी नाजायज़ हरकत की इतनी वार्निंग काफ़ी थी कि एक पहिए की हवा निकाल देता, ताकि कार मालिक आके पंचर पहिया चेंज करके कार चलाने के काबिल तो बनता। उसने तो चारों पहियों की हवा निकाल दी। अब कैसे कार वहां से हटाई जाती? कार वाला एक पहिया पंचर पाता तो शायद इतना आगबगूला न हुआ होता।
जितना कि तब हुआ। मकान मालिक ने ओवर रिएक्ट किया सरासर, लेकिन अपनी गलती कौन मानता है। उस पर कातिलाना हमला हो गया, इसलिए हर किसी की हमदर्दी का हकदार बन गया। किसी ने सवाल न किया कि उसने चारों पहियों की हवा क्यों निकाली। पारविफक को लेकर तुम्हारे शहर में बहुत हाय हाय है, क्योंकि पारविफक यहाँ की मेजर प्रॉब्लम है। आंकड़े बताते हैं कि जितनी कारें मुंबई, कलकत्ता, मद्रास, बंगलौर में हैं, इससे ज्यादा अकेले दिल्ली में हैं। आईसी पाविम्फ को लेकर हर इलाके में पड़ोसियों में खूब झगड़े होते हैं। बात तकरार से शुरू होती है और खून खराबे तक पहुंच जाती है। न कोई मुल्क के कायदे कानून से डरता है, न सजा से डरता है। एक्सेसिव बूजिंग भी इसकी वजह बताई जाती है। सही बताई जाती है। कुछ दिन पहले की एक बड़े फैशन डिजाइनर की मिसाल है। रात के 2 बजे अपने एक दोस्त और 2 मुलाजिमों के साथ टुन्न घर लौटा और पारविफक के ही एक बखेड़े को लेकर जबरन पड़ोसी के घर में घुस गया और उसको धमकाने लग गया। इतना हंगामा किया कि पुलिस पहुंच गई और चारों को गिरफ्तार करके ले गई। फिर क्या हुआ? क्या हुआ? कुछ भी न हुआ। थानाध्यक्ष की मध्यस्थता में सुलह सफाई हो गई और उन्हें घर भेज दिया गया। शायद ऐसे लोगों को पता होता है कि आखिर कुछ नहीं होना। जी हाँ, फिर अपने सेलिब्रिटी स्टेटस का नाजायज फायदा उठाते हैं, बड़े बड़े नाम उछालते हैं। दिल्ली राजधानी है, नेताओं की नगरी है, यहाँ तो हर किसी का कोई न कोई कुछ न कुछ है। पुलिस वाला किसी वायलेशन के तहत किसी कार वाले को रोकता है तो जानते हैं कार वाला पहली बात क्या कहता है? सॉरी, तौबा कीजिए, ओ ये तू जानता नहीं मैं कौन हूँ, कहता है। सब किसी न किसी के सगे वाले हैं। एक बेचारा पुलिस वाला ही किसी का सगा नहीं, रोजाना 15-16 घंटे ड्यूटी करता है ये जानने के लिए कि वायलेटर कौन है और क्यों वो उसका चालान नहीं कर सकता। विमल खामोश रहा। आधी रात के बाद ईटरीज के आगे, खास तौर से ढाबों के आगे ऐसे वाक्य आम होते हैं। स्टैबिंग।
शूटिंग आम होती है, तकरीबन कल्परित वारदात करके फरार हो जाते हैं, तफ्तीश पर कोई गवाह नहीं मिलता जबकि सबके सामने सरेआम वारदात हुई होती है। पुलिस का काम तो बस ये समझे मौका वारदात पर पहुंचकर घायल या मृत को अस्पताल पहुंचाना होता है। खून गर्म है दिल्ली वालों का। जी हाँ, ठंडा करने की जरूरत है, लेकिन क्या करें, तू जानता नहीं है मैं कौन हूँ। कल्चर पर कोई अंकुश लगे तो कुछ करे ना। ठीक, वर्दी उतरवा दूंगा, लाइन हाजिर करवा दूंगा, आम धमकियां है जो पुलिस वालों को जानता नहीं है मैं कौन हूँ से मिलती है। मुश्किल नौकरी है पुलिस की, मुश्किल और डिस्ट्रेसफुल, ह्यूमिलिएटिंग। ऊपर वालों की ही मौज है। कभी कोई इस बात को खातिर में लाता है कि सबकी दिवाली होती है, ईद होती है, क्रिसमस होती है, पुलिस वाले की नहीं होती, जबकि वो भी बाल बच्चेदार है। रेवेलर्स का हजूम आधी रात को कनॉट प्लेस में इकट्ठा होकर नए साल का स्वागत करता है, पटाखे फोड़ता है, बधाइयाँ बांटता है, बधाइयाँ बटोरता है। सुबह सवेरे से घर से निकला, 4 डिग्री टेम्परेचर में ठिठुरता पुलिस वाला ड्यूटी करता है और जब लोगों के सारी रात सोकर उठने का टाइम होता है तब घर पहुंचता है। उसे हाइपरटेंशन है, उसे डायबिटीज है, उसे पेट की प्रॉब्लम है, लेकिन वो अपनी दुश्वारियों की तरफ ध्यान नहीं दे सकता क्योंकि उसने आवाम की, दिल्ली की जनता की दुश्वारियों की तरफ ध्यान देना है। स्कूलों में होने वाली पेरेंट टीचर मीटिंग का उसने नाम ही सुना है, कभी उसमें शिरकत करने का टाइम उसे नहीं मिलता। पब्लिक पुलिसमैन का एक ही रूप पहचानती है। कौन सा साला रिश्वतखोर मेरा ड्रंकन ड्राइविंग का चालान कर रहा था, 200 रुपए झाड़ लिए, पोल्यूशन का चालान कर रहा था, 300 रुपए झाड़ लिए, रेड लाइट जंप करने का चालान कर रहा था, 50 रुपए झाड़ लिए। कितना जुल्म किया पुलिस ने बेचारे के साथ। लेकिन मजाल है कि पुलिस को कोसनों से नवाजते वक्त अपनी करतूत जुबान पर लाए कि चालान से बचने के लिए रिश्वत की पेशकश करने वाला खुद वो था जिस वायलेशन के लिए वो जिम्मेदार था। राजी से उसका चालान भर देता तो क्यों उस रिश्वत की नौबत आती जिसकी अब वो दुहाई दे रहा था। ठीक, आजकल पुलिसमैन की क्या औकात बची है। 2 टके का आदमी उसे कोस कर जलील करके भाग जाता है, बल्कि कई बार तो पीट के भाग जाता है। आज ही के अखबार में एक खबर है कि कल ITO पर एक ट्रैफिक कांस्टेबल ने एक स्कूटर वाले को, जो कि रॉन्ग साइड आ रहा था, स्कूटर धीरे चलाने को बोला क्योंकि वो सड़क पार करती एक महिला को हिट करने लगा था। उस स्कूटर वाले ने क्या किया, सॉरी बोला, स्कूटर तेज न चलाने का आश्वासन दिया, रॉन्ग साइड आता होने पर माफी मांगी? नहीं, उसने स्कूटर कांस्टेबल पर चढ़ा दिया। अरे उतर के उसके साथ हाथापाई की, उसकी वर्दी फाड़ दी, फिर इग्निशन की से खुद को घायल किया, माथे से खून निकाल लिया, खून को कांस्टेबल की वर्दी से पोंछ दिया और लगा हाल दुहाई मचाने की। कांस्टेबल ने बिना वजह रिपीट, बिना वजह उसे पब्लिक में मारा और लगा धमकाने की अब वो साला जेल जाएगा। उलट भी तो होता है। लूथरा की भवें उठीं। मैं खुद अपने वाकफी की एक मिसाल देता हूँ। उसकी गाड़ी ड्राइवर चलाता था। एक बार एक क्रॉसिंग पर ड्राइवर से कोताही हुई, उसने रेड लाइट जंप की तो ट्रैफिक के हवलदार ने उसे रोक लिया, गाड़ी साइड में लगवाई और सामने अड़कर चालान काटने लगा। दोस्त को एहसास था कि गलती उसके ड्राइवर की थी, इसलिए उसने पहले ही 100 रुपए निकाल लिए, क्योंकि रेड लाइट जंप करने का चालान 100 रुपए का ही था और हवलदार था कि चालान बुक पर कलम चलाता ही जा रहा था। तब दोस्त का माथा ठनका, वो उतरकर उसके पास गया और उससे पूछा क्या बात थी, सिंपल चालान काटने में इतना टाइम लगता था? हवलदार रुखाई से बोला, सिंपल चालान नहीं था, कंपाउंडेड चालान था, क्योंकि जब ड्राइवर को रोका गया था तो उसने गाड़ी हवलदार के ऊपर चढ़ा देने की कोशिश की थी, जो कि बिल्कुल झूठ था, और ऐसे चालान का जुर्माना 1000 रुपए था। ड्राइवर का लाइसेंस जब्त होता था और कोर्ट में तारीख पर ड्राइवर को खुद पेश होना पड़ता था। लूथरा का सिर सहमति में हिला। मकसद क्या था? 100 रुपए का चालान रफादफा करने में वो 50 रुपए लेता, 1000 के चालान को खारिज करने के 500 मांगता। कैसे निपटा मामला? वो भ्रष्ट है। ये इल्जाम एक तरह से मेरे पर है। जवाब दो। हाँ, भ्रष्ट है, भ्रष्ट है, क्योंकि भ्रष्टाचार हमारा राष्ट्रीय चरित्र है, नेशनल कैरेक्टर है। लेकिन क्या वो अकेला भ्रष्ट है? नहीं। जिस प्रकार न्यायपालिका, कलेक्ट्रेट, बिजली बोर्ड, जल बोर्ड, PWD, स्वास्थ्य सेवाएं, नगरपालिकाएं, हमारे नेतागण भ्रष्ट हैं, उसी प्रकार वो भी भ्रष्ट है। नेता क्यों भ्रष्ट है? 2-3 करोड़ रुपया खर्च करके वो MP का इलेक्शन जीतता है, फिर वो पहले अपनी इन्वेस्टमेंट की वसूली की तरफ तवज्जो देगा या समाज सेवा की तरफ?
जब पॉलिटिक्स बिजनेस बन गया है तो बिजनेस में मुनाफा कोई भला क्यों नहीं चाहेगा। बात पुलिसमैन की हो रही थी, उसी की हो रही है जनाब। जिस दिन, जिस मुबारक दिन, जिस अच्छे दिन आएंगे दिन हमारा समाज भ्रष्टाचार मुक्त हो जाएगा, उस दिन पुलिस से भी भ्रष्टाचार खत्म हो जाएगा। एक मिसाल और सुनिए, जो लोग पानी पी पी कर पुलिस को कोसते हैं, वही सबसे पहले कांस्टेबल या सब इंस्पेक्टर की भर्ती का फॉर्म भरते हैं। क्यों? क्या जनता की सेवा के लिए? नहीं, पावर और पैसे के लिए, सामर्थ्य पर काबिज होने के लिए, हमाम के नंगों में नंगों का इजाफा करने के लिए, लंका में सब 52 गज के वाली मसल चरितार्थ करने के लिए। यानी जिस व्यवस्था से आप पार नहीं जा सकते उसका हिस्सा बन जाइए। When you cannot beat a system, join it. Exactly, sir. Luthra एक क्षण ठिठका, फिर बोला, कोई वक्त था कि 40-40 गांव का एक थाना होता था, आज अकेले दिल्ली शहर में 150 थाने हैं। कोई वक्त था जब कहीं कोई वारदात हुई होने की खबर पुलिस के पास आती थी तो एक सिपाही डंडा हिलाता जाता था और 10 मुलजिमों को गिरफ्तार करके ले आता था। आज एक मुलजिम को गिरफ्तार करने 10 पुलिस वाले जाते हैं और दुत्कार खाकर, कई बार तो मार खाकर खाली हाथ लौट आते हैं। पहले क्यों नहीं होता था ऐसा? क्योंकि फिरंगी के निज़ाम के दौर में हर किसी को मुल्क के कायदे कानून पर अकीदा था, हर कोई गुनाह से डरता था क्योंकि सजा से खौफ खाता था। अब किसी को न गुनाह का खौफ रहा है न सजा का खौफ रहा है, क्योंकि बड़े से बड़े अपराध के केस में जमानत हो जाती है। सालों में लोअर कोर्ट का फैसला आता है जिसके खिलाफ हाई कोर्ट में अपील हो जाती है, फिर सालों में हाई कोर्ट का फैसला आता है जिसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील हो जाती है। आखिर जब तक मुलजिम की सजा कंफर्म होती है तब तक उसकी चल चल हो चुकी होती है। सजाएं फिर भी होती हैं। पब्लिक और नेता जेल तो फिर भी जाते हैं, गुनाह की सजा के तौर पर नहीं, कोर्ट की सजा के तौर पर नहीं, अपनी बदकिस्मती की सजा के तौर पर। ठीक। दिल्ली में 80,000 पुलिसकर्मी हैं, आधे नेताओं की सुरक्षा में लगे हुए हैं, धरना प्रदर्शन मॉनिटर करने में लगे हुए हैं, पॉलिटिकल रैलियों और जुलूसों की व्यवस्था संभालने में लगे हुए हैं। फिर उनकी और भी ड्यूटियां हैं। और भी?
जिनका उनकी जॉब रिक्वायरमेंट से कोई लेना देना नहीं। मसलन DCP साहब की बीवी को शॉपिंग कराने ले जाना होता है, उनके बच्चों को स्कूल से लिवा लाने जाना होता है, रोजाना इस्तेमाल की दूध, डबल रोटी, सब्जी भाजी लानी होती है, बिजली, पानी, फोन वगैरह का बिल जमा करा के आना होता है, सिवाय अफसर की बहती नाक पोंछने के और पता नहीं क्या कुछ करना होता है। तौबा। आप जानते हैं, दिल्ली के एक थाने में 150 पुलिसकर्मियों का स्टाफ होता है और एक थाने की ज्यूरिसडिक्शन में 5 लाख नागरिक आते हैं। SHO थाने का बादशाह होता है और उसका इलाका उसकी बादशाहत होती है। फिर भी पुलिस के निज़ाम का इतना अहम पुर्जा गजेटेड ऑफिसर नहीं होता। अरे ऑफिसर नहीं होता, ऑफिसर होता है, गजेटेड ऑफिसर नहीं होता। दिल्ली पुलिस के महकमे में गजेटेड ऑफिसर की पोस्ट ACP से शुरू होती है। IC किसी SHO को डिप्टी कमिश्नर या जॉइंट कमिश्नर हेड ऑफिस तलब करता है तो 3 सितारों वाला रोबीला इंस्पेक्टर चपरासी की तरह फाइल बगल में दबाए लॉबी में एक टांग पर खड़ा मुलाकात के लिए तलब किए जाने का इंतजार कर रहा होता है। मुलाकात होने में गैरमामूली देर लदी जाती है तो जानते हो मुलाकात जल्दी करवा देने के लिए किसकी चिरौरी करता है? विमल ने इनकार में सिर हिलाया। एक मामूली सिपाही की जो कि बड़े साहब के ऑफिस में अर्दली की ड्यूटी कर रहा होता है और जो उसे रुखाई से कहता है वेट करो, साहब बोलेंगे तो बोलूंगा, और वो पहलू बदलता इंतजार करता है। कौन इंतजार करता है? 3 सितारों वाला इंस्पेक्टर। थानाध्यक्ष जो अपने थाने में शेर की तरह गरजता है तो माथातों के प्राण कंपा देता है, वो ही जब पुलिस हेडक्वार्टर में पेश होता है तो भीगी बिल्ली बना होता है, सिपाही की चिकौरी कर रहा होता है। All things said and done, बहुत बदल गए हो लूथरा, तुम बदल गए, तुम्हारी सोच बदल गई, तुम्हारे ख्यालात बदल गए। अब तो तुम उस लूथरा की परछाई भी नहीं जान पड़ते जो कभी पंजे झाड़ कर मेरे पीछे पड़ा था। सोहबत का असर है जनाब। किसकी? आपकी? मेरी? प्रत्यक्ष में भी और परोक्ष में भी। मैं निर्गुणियारे को गुरु नहीं। ये आपका बड़पन है जो। बहरहाल विमल उठ खड़ा हुआ, शुक्रिया। Welcome sir.
आइंदा कुछ दिन चैन से गुजरे। फिर एक साथ दो वाक्य पेश आए जिन्होंने विमल को फिर आंदोलित किया और उसके संकल्प की बुनियाद हिलाई। 27 अक्टूबर रविवार। रविवार का दिन था। लंच के बाद एकाएक नीलम ने भगवान दास रोड चलने की फरमाइश की, जहां की आगा खान हाल में फैब इंडिया की सेल लगी हुई थी। सोते सूरज को मेड की देखरेख में छोड़कर कार पर वो घर से निकले। कार ने दिल्ली गेट का चौराहा पार किया। उस रोज DDCA के क्रिकेट ग्राउंड्स में कोई मैच था, जिसकी वजह से स्टेडियम के आगे जाम जैसा हाल था। सड़क पर बेशुमार गाड़ियों का हुजूम था, लेकिन गनीमत थी कि ट्रैफिक चल रहा था। एकाएक पीछे से हॉर्न बजने लगा। विमल ने रियरव्यू मिरर में देखा तो पाया ऐन पीछे एक फॉर्च्यूनर थी। हॉर्न फिर बजा, फिर बजा। फॉर्च्यूनर का ड्राइवर आगे निकलने के लिए उतावला था, लेकिन ट्रैफिक इतना घना था कि उसको रास्ता दे पाने की कोई गुंजाइश नहीं थी। हॉर्न फिर बजा। ये पागल है क्या? नीलम झुंझलाई, मगरूर। फॉर्च्यूनर के पोजीशन के कलफ से ऐंठा हुआ। फॉर्च्यूनर की ड्राइविंग सीट पर आंखों पर गॉगल्स चढ़ाए एक नौजवान था। पैसेंजर सीट पर उसी की उम्र का एक सिख युवक मौजूद था। पिछली सीट पर भी दो लड़कों की मौजूदगी का आभास विमल को मिला। गोली लगे कमबख्तों को। नीलम भुनभुनाई। यही रवैया रखेंगे तो मिलता जुलता कुछ हो के रहेगा देरसबे। इस बार हॉर्न बजा तो बजता ही चला गया। आगे ITO के चौराहे पर एकाएक सिग्नल की बत्ती लाल हुई। विमल ने कार रोकी। पीछे ब्रेकों की चहचहाहट के साथ फॉर्च्यूनर यूं रुकी कि विमल की कार से टकराने से बाल बाल बची। एक झटके से उसका ड्राइविंग सीट की ओर का दरवाजा खुला। गॉगल्स वाला युवक छलांग मारकर बाहर निकला और जमीन रौंदता हुआ रिज की ड्राइविंग साइड पर पहुंचा। एक झटके से उसने आंखों पर से गॉगल्स हटाए और यूं जोर जोर से खिड़की का शीशा ठनठनाने लगा जैसे फौरन न खुलने की सूरत में उसे तोड़ ही डालता। विमल ने शीशा नीचे गिराया। मादर डॉट बहरा है। फुंफकारता, आंखें निकालता वो बोला, हॉर्न सुनाई नहीं देता। देता है भाई, विमल शांति से बोला। साला कहता है देता है। अबे कितना हॉर्न दिया मैंने तुझे, साइड क्यों नहीं देता था? साइड मिलती तो देता ना। देखो तो बहन।
दे न सा देता न साले। बगल में माशूक बिठा ली तो सड़क का मालिक बन गया। विमल का चेहरा लाल होने लगा, उसके दांत किटकिटाने लगे। चिल। नीलम उसका घुटना दबाती दबे स्वर में बोली, चिल। बड़ी मुश्किल से विमल ने अपने पर जब्त किया। अब अगर तू मुझे मेरे आगे दिखाई दिया न तो गाड़ी समेत फूंक दूंगा यही सड़क पर। दिखाई दे रहा हूं न आगे, फूंक। वो हड़बड़ाया, एक क्षण को विचलित दिखाई दिया। साले फिर पूर्ववत फुंफकारा, क्यों मरने को तड़प रहा है? जानता नहीं है मैं कौन हूँ? नहीं, नहीं जानता। ओ ये कुलप्रीत, ये बाव मिजाज दिखा रहा है, आके इसे अच्छी तरह बता मैं कौन हूँ। खुद ही बता ले न। साला क्या है ये मच्छर तेरे सामने? ठहर जा साले। उसने खिड़की में हाथ डाला और विमल का गिरबान थामने की कोशिश की। विमल ने हाथ रास्ते में ही थाम लिया और उसे इतनी जोर से मरोड़ा कि वो पीड़ा से बिलबिला उठा। सिख युवक फॉर्चूनर से बाहर निकल आया था और अब मसल्स फड़फड़ाता रिज की तरफ बढ़ रहा था। छोड़ दो, नीलम व्याकुल भाव से बोली। विमल ने खामोशी से अपनी पकड़ ढीली की और हाथ वापस खींच लिया। तभी आगे सिग्नल हरा हो गया। विमल ने कार आगे दौड़ा दी। पीछे वो दोनों फॉर्चूनर की तरफ लपके और उसमें सवार हो गए। हे भगवान! नीलम के शरीर ने झुरझुरी ली। कैसा शहर है ये, हर कोई हर घड़ी मरने मारने पर उतारू है। प्रेशर कुकर जैसा है, ऐसे प्रेशर कुकर जैसा जिसका सेफ्टी वॉल्व खराब है, पता नहीं कब फट पड़े। हाँ। नीलम ने गहरी सांस ली, फिर बदले स्वर में बोली, वो चार थे। तो अकेले चार का मुकाबला कर लेते। तेरा क्या ख्याल है? तू बता कर लेना। नीलम कुछ क्षण खामोश रही, फिर दृढ़ता से बोली, हाँ, अकेला ही 1.25 लाख है मेरा सरदार। बल्ले, जो न किसी से डरता है और न किसी को डराता है, भय काहू को देत नहीं, नहीं भय मानत आनी। गुरु तेग बहादुर जी का वाक है। मालूम है? चिल कैसे मालूम है? वो हंसी, फिर बोली, टीवी से जाना। क्या कहने।
उस वक्त उनकी गाड़ी तिलक मार्ग पर दौड़ रही थी, तभी पीछे से फॉर्च्यूनर आगे आई और उनकी गाड़ी के पहलू में उसके समानांतर दौड़ने लगी। हॉर्न बजा। नीलम ने फॉर्च्यूनर की तरफ देखा। गॉगल्स वाले युवक ने स्टीयरिंग पर से हाथ हटाकर बड़ा अश्लील इशारा किया। नीलम का चेहरा शर्म से लाल हो गया। चारों ने इतनी जोर का अट्टहास किया कि वो रिज में ढोल की आवाज की तरह गूंजा। फिर फॉर्च्यूनर ने स्पीड पकड़ी और तोप से छूटे गोले की तरह सड़क पर दौड़ी। विमल ने जबड़े कस गए। एक्सीलेटर को एकाएक उसने इतनी जोर से दबाया कि उसका पैडल फर्श से जा लगा। नहीं, नहीं। उसका मंतव्य समझकर नीलम व्याकुल भाव से बोली, कसम है तुम्हें। असहाय भाव से गर्दन हिलाते विमल ने पैडल पर से दबाव कम कर दिया। अगले क्रॉसिंग से कार भगवानदास रोड पर दाएं मुड़ गई, जिधर की आगा खान हाल था। फॉर्च्यूनर तिलक मार्ग पर सीधे इंडिया गेट की तरफ दौड़ गई थी। 2 घंटे विमल ने फैब इंडिया की सेल में लगाए। शॉपिंग बैग से लदे फंदे जब वो आगा खान हाल की इमारत से बाहर निकलकर आगे फुटपाथ पर पहुंचे, तब तक सूरज डूब चुका था, लेकिन संध्या का उजाला वातावरण में अभी बाकी था। इमारत के भीतर पार्किंग की व्यवस्था थी, लेकिन रविवार होने की वजह से भीतर की पार्किंग फुल थी, इसलिए विमल को अपनी गाड़ी बाहर सड़क पर खड़ी करनी पड़ी थी। फुटपाथ पर चलते वो रिज की ओर बढ़े। कार के करीब पहुंचकर विमल ने पिछला दरवाजा खोला और नीलम के और अपने शॉपिंग बैग पीछे डाले। वहां करीब ही एक बस स्टैंड था, जहां उस घड़ी काफी पैसेंजर मौजूद थे, जिससे लगता था कि काफी देर से उधर से कोई बस नहीं गुजरी थी। एक खूबसूरत नौजवान लड़की उनसे अलग थलग खड़ी थी। वजह शायद ये थी कि बस की प्रतीक्षा करते बाकी तमाम पैसेंजर मर्द थे, जिनमें से कुछ तो बाकायदा उस लड़की पर लार टपकाते जान पड़ते थे। अकेली है बेचारी। नीलम बोली, लिफ्ट दे दें, लिफ्ट दे दें। विमल बोला, हमें क्या पता बेचारी ने किधर जाना है, उसको हमारे रूट पर नहीं जाना हुआ तो क्या करेंगे, घर छोड़ के आएंगे, भले ही कुतुब मीनार के पास रहती हो। मेरे ख्याल से लिफ्ट मिल रही है उसे। विमल ने लड़की की दिशा में देखा। एक I-20 car तभी लड़की के करीब आकर खड़ी हुई थी। हाँ, शायद, वो अनमने भाव से बोला।
I-20 के पिछले दोनों दरवाजे एक साथ खुले और दो युवक उसमें से बाहर निकले। अप्रत्याशित फुर्ती से वो लड़की के करीब पहुंचे और उसके सामने जा खड़े हुए। शायद लड़की के वाकिफ हैं, नीलम बोली। शायद। एकाएक दोनों ने बाज की तरह लड़की पर झपट्टा मारा और उसको दबोच लिया। आतंकित लड़की ने चिल्लाने के लिए मुंह खोला तो एक युवक का मजबूत हाथ ढक्कन की तरह लड़की के मुंह पर चस्पा हो गया। आवेश में विमल उनकी तरफ लपका। नीलम ने उसकी बाह थामी और उसे जबरन वापस खींच लिया। दोनों युवकों ने उनकी पकड़ में बुरी तरह से छटपटाती, हाथ पांव पटकती लड़की को घसीट कर कार की पिछली सीट पर डाल दिया और फुर्ती से खुद भी उसके पीछे कार में सवार हो गए। ये विमल हकबकाया सा बोला। ये क्या हो रहा है? चुप करो, नीलम घुड़कती सी बोली। मत देखो उधर। लेकिन चुप करो। आंदोलित विमल ने होंठ भींच लिए। I-20 की ड्राइविंग सीट पर एक और युवक मौजूद था, जिसने कार के रुकने के बाद से इंजन बंद नहीं किया था। पिछला दरवाजा बंद होते ही उसने कार को तोप से छूटे गोले की तरह सड़क पर दौड़ाया। ये जुल्म है, विमल ने आर्तनाद किया, जिसके चश्मदीद तुम अकेले नहीं हो। जुल्म होते देखकर उससे निगाह फेर लेना बुज़दिली है, जालिम की मदद करने के बराबर है। तुम यहाँ अकेले हो निगाह फेर लेने वाले? कितने लोग बस स्टैंड पर खड़े हैं, कितनी सड़क पर आवाजाही है, किसी ने किया कुछ? विमल ने सप्रयास इनकार में सिर हिलाया। लड़की के बचाव के लिए आगे न आए न सही। किसी ने कोई शोर तक ही मचाया नहीं। सबने महज तमाशा देखा। हाँ हाँ, तो फिर तुम क्यों चौधरी बनना चाहते हो? मैं तमाशबीन नहीं बन सकता, मैं और लोगों जैसा नहीं हूँ। नहीं हो तो हो जाओ, बनकर दिखाओ और लोगों जैसा, वादा है तुम्हारा। तुम मुझे नपुंसक देखना चाहती हो, मैं तुम्हें आम शहरी देखना चाहती हूँ। मैं तुम्हें हकीकी जमीन पर लाकर खड़ा करना चाहती हूँ, ताकि मेरे सिर पर मेरे साईं का साया बना रहे, ताकि मेरा बच्चा बाप के सुख को न तरसे। ये खुदगर्जी है।
अपना हित चाहना, अपने सुहाग का, अपनी औलाद का हित चाहना अगर खुदगर्जी है तो ये खुदगर्जी मुझे कबूल है। तमाम जिंदगी कभी मुझे सुख का सांस नहीं आया, सुख का सांस लेने का अब एक मौका मुझे मिला है तो मैं उसे नहीं गंवाने वाली। जिस मिशन के तहत हम दिल्ली आकर बसे हैं, मैं उस मिशन को फेल नहीं होने दूंगी। बहुत जुल्म है इस दुनिया में, और ये भी विडंबना है कि इंसान पर उतने जुल्म शैतान नहीं ढाता, भगवान नहीं ढाता, जितने इंसान ढाता है। उन जुल्मात की मुखालमात का झंडा बरदार मैं तुम्हें नहीं बनने दूंगी, जैसे मुंबई में लोग तुम्हें सखी हातिम, रॉबिनहुड, चैम्बूर का दाता वगैरह करार देते थे, वैसी इमेज तुम अपनी यहाँ भी बनना शुरू करना चाहते हो तो ये मैं नहीं होने दूंगी। तुमने एक कसम खाई है, तुम मेरी एक कसम से बंधे हुए हो, कसम तोड़ दो, फिर जो मर्जी करो। सूरा सो पहचानिए। विमल दबे स्वर में बोला, जो लरे दीन के है। मुझे अब सूरमा परी नहीं चाहिए, सूरमा परी मेरे किस काम आया। सूरमा पति की छत्र छाया में कौन सी दुर्गत है जो मेरी नहीं हुई। गिनती गिनाऊं? नहीं, मैं भी नहीं गिनना चाहती, मैं भी नहीं याद करना चाहती। मैं बस ये चाहती हूँ कि अब मैं आम मामूली हैसियत वाले पति की छत्र छाया में आम मामूली जिंदगी बिताऊं। कभी शिकायत करूँ तो लानत भेजना। विमल खामोश रहा। मैं हमेशा हमेशा सपना देखती हूँ कि सरदार सूरज सिंह सोहल जब बड़ा होगा तो ऐसा शुद्ध, पवित्र, सात्विक मानस बनेगा कि अपने मजबूर, मजलूम बाप के सारे पाप धो देगा। कैसे करेगा वो ये सब जब तुम अपने पापों में इजाफा करने की ही जुगत करते रहोगे। बुराई की जीत इसलिए भी होती है क्योंकि भलाई ने उसकी मुखालफत में उंगली तक न हिलाई। भलाई जितना मर्जी जोर लगा ले, बुराई का सर्वनाश नहीं कर सकती। कर सकती होती तो इस मुल्क में रामराज होता। मैं जुल्म होता नहीं देख सकता। फिर वहीं पहुंच गए। क्या होगा उस लड़की का? वही होगा जो मंजूरे खुदा होगा। चलो अब। भारी मन से विमल कार में सवार हुआ। तमाम रास्ते उसकी आंखों के आगे उस लड़की की सूरत नाचती रही जिसका सरेशाम सरेरा उसकी आंखों के आगे अगवा हुआ था। दाता, क्यों किसी को मुल्क के कायदे कानून का कोई खौफ नहीं था? क्या होगा बेचारी का? 28 अक्टूबर सोमवार। वही हुआ जिसका विमल को अंदेशा था। अगले रोज के अखबार के लेट सिटी एडिशन में मुखपृष्ठ पर बड़ी सुर्खी थी, सरेराह नौजवान लड़की अगवा। भगवानदास रोड पर बड़ी वारदात, कार सवार 3 युवक बस स्टॉप पर खड़ी लड़की को जबरन उठाकर ले गए। विमल ने जल्दी जल्दी तमाम खबर पढ़ी। खबर के मुताबिक अगवा लड़की क्षतविक्षत अर्धमृतावस्था में छतरपुर के उजाड़ रास्ते पर एक खड्ड में पड़ी पाई गई थी। उसके कपड़े तार तार थे, सारे जिस्म पर जख्मों और खरोंचों के निशान थे, जो बलात्कार के अलावा उसके साथ हुए अत्याचार के भी गवाह थे। संयोगवश एक टेम्पो ड्राइवर की निगाह उस पर पड़ गई थी और उसने पुलिस को उस बाबत खबर की थी। पुलिस मौका वारदात पर पहुंची थी और शुरुआती पुलिस कार्यवाही के बाद उन्होंने उसे सफदरजंग अस्पताल पहुंचाया था, जहां वो जिंदगी और मौत के बीच झूलती पाई जाती थी। अखबार में ये भी दर्ज था कि पुलिस भगवानदास रोड पर हुई अगवा की वारदात से वाकिफ थी, क्योंकि वारदात के वक्त बस स्टैंड पर खड़े कई पैसेंजरों में से आखिर एक की गैरत जागी थी और उसने 100 नंबर डायल करके पुलिस को अगवा की वारदात की जानकारी दी थी। तब पुलिस को अगवा युवती की उम्र, पोशाक और हुलिये की जानकारी मिली थी, जिसकी बिना पर उन्होंने ये नतीजा निकाला था कि उसी युवती को बलात्कारी युवकों ने आधी रात के करीब छतरपुर के रास्ते में मरने के लिए फेंक दिया था या समझा था कि मर चुकी थी। उस वारदात की बाबत अखबार में एक संपादकीय टिप्पणी भी थी, जिसमें उसे एक और निर्भया कांड की संज्ञा दी गई थी और इस बात पर भारी आक्रोश व्यक्त किया गया था कि मौकाए वारदात तिलक मार्ग पुलिस स्टेशन से सिर्फ 2 फरलांग और दिल्ली पुलिस हेडक्वार्टर से सिर्फ 1 किलोमीटर दूर था, लिहाजा शहर में अपराधी इतने बेखौफ थे कि उन्हें ऐन पुलिस की नाक के नीचे वारदात करने से कोई गुरेज नहीं था। वो वारदात एक बार फिर दिल्ली पुलिस की अकर्मण्यता को उजागर करती थी। ये हाल तब था जबकि दिल्ली पुलिस गृह मंत्रालय के तहत काम करती थी और गृह मंत्रालय पुलिस हेडक्वार्टर से सिर्फ 2 किलोमीटर दूर था। अंत में उस संपादकीय में लिखा गया था, अब एक बार फिर कैंडल मार्च होगी, निर्भया को इंसाफ दो लिखे नामपट्टों के साथ जुलूस निकाले जाएंगे, धरना प्रदर्शन होंगे जिनमें पुलिस के खिलाफ नारे लगाए जाएंगे। पुलिस फिर 72 घंटों में अपराधियों को खोज निकालने के दावे पेश करेगी। गृह मंत्रालय से फिर स्टैंडर्ड विज्ञप्ति जारी होगी कि दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा और उन पुलिस कर्मियों पर भी कार्यवाही होगी जिनके नाकारेपन की वजह से गुंडा एलिमेंट उस वारदात को अंजाम दे पाया। कोई बड़ी बात नहीं कि खुद गृहमंत्री ये घोषणा करे कि पीड़िता को इलाज के लिए सिंगापुर भेजा जाएगा और इलाज का सारा खर्चा सरकार देगी।
लेकिन नतीजा क्या निकलेगा? क्या दिल्ली पुलिस होशियार और मुस्तैद हो जाएगी? क्या अपराधियों के मन में कायदे कानून का खौफ बैठ जाएगा? क्या ऐसी वारदातें होनी बंद हो जाएंगी? ऐसा कुछ न होगा। 4-6 दिन मामला गरमाया रहेगा, फिर सब शांत हो जाएगा और धरना प्रदर्शन वाले, फर्जी हमदर्दी दिखाने वाले लोकसेवक, लिप सर्विस देने वाले नेतागण फिर ऐसी किसी नई वारदात का इंतजार करेंगे जिसमें मीडिया का, पब्लिक का मुकम्मल फोकस फिर उन पर होगा। फिर खबर आएगी कि पीड़िता ने सिंगापुर ले जाए जाने से पहले ही बिना इतना होश में आए हुए कि बयान देने के काबिल होती, प्राण त्याग दिए थे। दिल्ली पुलिस कमिश्नर को गृह मंत्रालय में तलब किया गया था। तिलक मार्ग थाने के गश्त के 2 सिपाहियों को सस्पेंड कर दिया गया था। वारदात के लिए जिम्मेदार 2 या 3 या 4 संदिग्ध युवकों को हिरासत में लिया गया था, जिनसे पूछताछ जारी थी। बाकी माहौल ठीक था। कब तक? अगली वारदात तक। और उस बीच पुलिस तमाशा पूरे जलाल पर होगा ताकि गृह मंत्रालय तक सिग्नल जा सके कि पुलिस अब जाग गई थी। पुलिस तमाशा टर्म से हमारे सुधी पाठक नावाकिफ नहीं है। पुलिस तमाशा है जिप्सी वैन्स की जगह जगह हाजिरी के जरिए नेक कर्तव्यपरायण नागरिकों में ज्ञातव्य है, नागरिकों में, मुजरिमों में नहीं, खौफ पैदा करना। पुलिस तमाशा है सड़कों पर जगह जगह बैरियर लगाकर लंबे लंबे ट्रैफिक जाम खड़े करना और कम्यूटर्स को हलकान करना। पुलिस तमाशा है सैंड माफिया, शराब माफिया के ट्रक्स को छोड़कर काले शीशों वाली कारों के चालान को वरीयता देना। पुलिस तमाशा है सार्वजनिक पार्कों से बाहर की सड़कों पर हुजूम लगाने वाले गैरकानूनी हाकरों को छोड़कर पार्क में बैठे नौजवान जोड़ों को खाकी वर्दी से खौफजदा करना। पुलिस तमाशा है अपनी ही शह पर धंधा करती कालगर्ल को और उसके पिंप को पकड़कर यूं बधाइयां बटोरने की कोशिश करना जैसे दाऊद को पकड़ लिया हो। कब सुधरेगा दिल्ली का निज़ाम, इस मुल्क का निज़ाम? हमारा आकलन है सरकार में और सरकारी अमले में गफलत का यही आलम रहा तो कभी नहीं। विमल ने अखबार एक और डाल दिया और गहरी सांस ली। बाकी अखबार पढ़ने में उसकी रुचि नहीं रही थी। अरे चाय नहीं पी?
विमल ने सिर उठाकर देखा तो पाया नीलम उसके सामने खड़ी थी। चाय। वो हड़बड़ाया। ओ हाँ, चाय पीता। अब क्या पीते हो? अब तो वो ठंडी हो गई। उसे रहने दो, मैं और बनाती हूँ। नहीं, अब दिल नहीं है। क्या हुआ दिल को? विमल ने संजीदगी से सामने मेज पर पड़े अखबार की ओर इशारा किया। क्या है इसमें? नीलम सशंक भाव से बोली। वो लड़की, विमल ने बताया, जिसको कल शाम हमने अगवा होता देखा था, आधी रात को छतरपुर के रास्ते में एक खड्डे में एक गुड़िया की तरह छिन्न भिन्न पड़ी पाई गई और अब सफदरजंग अस्पताल में बेहोश पड़ी अपनी आखिरी सांसें गिन रही है। हाय राम, ये गत बनी बेचारी की। विमल खामोश रहा। बड़े दुख की बात है, लेकिन यही लिखा था बेचारी के भाग्य में। विमल ने घूर के उसे देखा। क्यों देखते हो ऐसे घूर के? कोई किसी का भाग्य नहीं बदल सकता, भले ही वो कोई सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल हो, कोई वो ही तो नहीं रहा, वरना। वरना क्या? शहीद हो जाता, लेकिन जो होते देखा वो न होने देता। ये तुम नहीं, तुम्हारा अहंकार बोल रहा है। गलत पहचाना, ये अहंकार नहीं, खालसा की खालिस मानस की अनक है। मुंबई की चंद कामयाबियों ने तुम्हें बौरा दिया है। असुरों से लड़ते लड़ते तुम्हारे में आसुरी प्रवृत्तियां पैदा हो गई हैं, जो अब जिंदगी की धारा मुकम्मल तौर से बदल लेने का तहैया कर चुकने के बाद भी तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ रही है। जरा कुछ इंकलाबी होता है तो तुम भूल जाते हो कि अब तुम क्या हो और क्या तुमने नहीं होना है। सरदार जी, अगर अतीत भुलाए नहीं भूलता तो कम से कम इतना तो याद रखे रह सकते हो कि तुम कोई पीर पैगंबर नहीं हो, कोई अवतारी पुरुष नहीं हो। पापियों के नाश के लिए जिसने अवतार लिया है, ऐसी कोई खुशफहमी तुम्हें पहले थी तो अब न रखो। अब तुम सूरज के पिता हो, नीलम के पति हो, गैलेक्सी के मुलाजिम हो। बस तुम्हारा जो दिल गैर के लिए पसीजता है वो अपनों के लिए भी पसीजना चाहिए। क्या मतलब? तुम्हें ऐसी हरकतों से बाज आना चाहिए जो तुम्हारे बच्चे को अनाथ कर दे, बीवी को विधवा कर दे। इस अंजाम से तुम बेखबर नहीं हो। तुम नहीं कह सकती कि तुम इस हकीकत से वाकिफ नहीं थी कि मवाली की बीवी विधवा मरती है।
अब ये मेरे लिए कोई बड़ा अंदेशा नहीं, मौत सबको आती है, सधवा को भी, विधवा को भी। वो कैसे आती है, किस हालात में आती है, ये जुदा मसला है, लेकिन तुम्हारी बड़ी बड़ी कभी जज्बाती कभी बातें मुझे उस राह से नहीं भटका सकती। जोशीली, जिसका राही बनने के लिए हम एक बार फिर दिल्ली आकर बसे हैं। सरदार जी, मैं तुम्हें अपने कौल करार से नहीं फिरने दूंगी। मुझे सरदार मत कहा कर, 100 बार कहा है, 1000 बार याद रखा है, पर मुंह से निकल जाता है। क्यों निकल जाता है? क्योंकि ऐसा कहना मुझे अच्छा लगता है। जो जो कुछ तुझे अच्छा लगता है उसकी कोई लिस्ट है तो देख, उसमें चाय गर्म कर लाना दर्ज है। देख ली, नहीं दर्ज है, लेकिन नई चाय बना लाना दर्ज है, लाती हूँ। वो चली गई। माहौल एकाएक तल्ख हो उठा था। गनीमत थी कि जल्दी नॉर्मल हो गया था। अगले दिन अखबार में खबर छपी कि अगवा और बलात्कार की शिकार लड़की ने सफदरजंग अस्पताल में जहां की वो भर्ती थी बिना होश में आए दम तोड़ दिया। और अगले दिन खबर छपी कि भगवानदास रोड की अगवा की वारदात का पुलिस ने एक चश्मदीद गवाह काबू में किया था। वो गवाह उन तमाशबीनों में से एक था जो कि अगवा के वक्त बस स्टैंड पर मौजूद थे। उसका बयान था कि लड़की की मौत की खबर ने उसे बहुत आंदोलित किया था और वो खुद ही तिलक मार्ग थाने पहुंच गया था, जहां कि वो अगवा का केस दर्ज था। बकौल गवाह, उसने अपहर्ताओं की शक्ल सूरत की तरफ तो कोई खास तवज्जो नहीं दी थी, लेकिन दो बातें अनायास उसके नोटिस में आ गई थी। उसने अपहर्ताओं की कार I-20 के ड्राइवर की सूरत अच्छी तरह से देखी थी। उसे I-20 car का रजिस्ट्रेशन नंबर याद था। बाकी दो जनों की सूरत क्यों नहीं देखी थी? पुलिस का सवाल था, क्योंकि तकरीबन वक्त उनकी उसकी तरफ पीठ थी, जबकि कार बस स्टैंड पर यूं आकर खड़ी हुई थी कि कार की ड्राइविंग सीट पर मौजूद युवक का उसकी तरफ मुंह था। पुलिस ने व्हीकल्स रजिस्ट्रेशन के रिकॉर्ड से कार के मालिक की बाबत जाना और फिर उस युवक को, जिसका नाम अमित गोयल था और जो कार मालिक रघुनाथ गोयल का पुत्र था, गिरफ्तार कर लिया। इतवार को हवाले थी।
वारदात की शाम को कार जिसके पुत्र अमित गोयल से पूछताछ का नतीजा ये निकला कि कार यकीनन उसके हवाले थी। ये भी सच था कि विकास जिंदल और केतन साहनी नामक उसके दो हमउम्र दोस्त उसके साथ थे, लेकिन इतवार शाम को वो भगवानदास रोड पर तो क्या उसके आसपास भी नहीं थे। उस शाम वो गुड़गांव में थे, जहां पहले उन्होंने रईस देखी, फिर कार में ही बैठकर ड्रिंक्स एंजॉय किए और फिर एक ढाबे पर खाना खाकर घर लौटे। अमित गोयल की रिहायश सेक्टर 15 नोएडा में थी। उसके पिता का पहाड़गंज में टिम्बर का बिजनेस था। विकास जिंदल और केतन साहनी कहाँ रहते थे, क्या करते थे, इस बात का अखबार में कोई जिक्र नहीं था। थाने में गवाह को पकड़े गए युवकों के रूबरू कराया गया था तो उसने निसंकोच अमित गोयल नामक युवक की बतौर I-20 के ड्राइवर शिनाख्त की थी। आगे खबर थी कि तीनों युवकों को गुरुवार को पटियाला हाउस कोर्ट में पेश किया जाना था। 3 अक्टूबर गुरुवार। गुरुवार सुबह विमल उस मैजिस्ट्रेट के कोर्ट में मौजूद था जहां तीनों आरोपी युवकों की पेशी थी। उस कोर्ट की बाबत और पेशी के वक्त की बाबत जानकारी उसे बाजरिया अजीत लूथरा हासिल हुई थी। वो खामोशी से भीतर दाखिल हुआ और उस वक्त लगभग खाली पड़े कोर्ट में पीछे के एक बेंच पर जाकर बैठ गया। फिर धीरे धीरे वहां वकीलों की, अपनी अपनी पेशी से ताल्लुक रखते वादी प्रतिवादियों की, गवाहों की, दर्शकों को आमद बढ़ने लगी। 10 बजे अपने चैम्बर और कोर्टरूम के बीच का दरवाजा खोलकर मैजिस्ट्रेट ने कोर्टरूम में कदम रखा। उसके सम्मान में सब उठकर खड़े हुए। तदोपरांत विमल को पता चला कि पहला ही केस भगवानदास रोड के अगवा और बलात्कार वाला था। दो पुलिसियों ने तीन नौजवानों को मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया। विमल ने नोट किया कि दोनों 25 और 30 के पेटे में थे और अपनी उस वक्त की दुश्वारी से कोई खास हलकान परेशान नहीं दिखाई देते थे। तीनों के चेहरों पर उद्दंडता की स्पष्ट छाप थी। सरकारी वकील ने नाम ले लेकर तीनों का कोर्ट को परिचय दिया। अमित गोयल क्लीन शेव्ड, खड़े कान, पकौड़े जैसी नाक। विकास जिंदल क्लीन शेव्ड, गोरा चिट्टा, तीनों में सबसे ज्यादा खूबसूरत, एक कान में बाली।
केतन साहनी दाढ़ी मूछ दोनों, रंगत सावली, होठों की रंगत ऐसी जैसे बीड़ी पीता हो और दांतों की रंगत ऐसी जैसे रेगुलर खैनी जर्दा चबाता हो। अपने वकील के सुपरविजन में उन्होंने पुरजोर लहजे से वही दोहराया जो उनका पुलिस के सामने बयान था। वारदात के वक्त वो मौकाए वारदात से मीलों दूर गुड़गांव में थे, यानी मौकाए वारदात भगवानदास रोड से दूर थे, और बयान किया कि आधी रात तक वो वहां क्या करते रहे थे। Your honour, सरकारी वकील बोला, खिलाफ एक चश्मदीद है। मैजिस्ट्रेट की भवें उठीं। झूठा है, अमित गोयल बोला। विकास जिंदल बोला। Your honour, सरकारी वकील बोला, गवाह ने इन तीनों में से एक की, अमित गोयल की, जिसका पिता उस I-20 car का मालिक है जो वारदात की शाम को इनके कब्जे में थी, पक्की, मजबूत, निर्विवाद शिनाख्त की है। ऐसी कोई शिनाख्त नहीं हुई। आवेशपूर्ण स्वर में बोला अमित गोयल। गवाह को कोर्ट में पेश किया जा सकता है। सरकारी वकील बोला, ऐसे मामलों में पुलिस की सलाहियात से कौन वाकिफ नहीं, your honour. मुलजिमों का वकील बोला, उनकी शह पर मिस्टर पब्लिक प्रोसिक्यूटर यहाँ काले चोर को खड़ा कर देंगे और दावा करेंगे कि वो मेरे क्लाइंट्स के खिलाफ चश्मदीद गवाह है। That's sheer nonsense. I object. This is uncivil language. चश्मदीद का गवाहों के सामने दिया गया तस्दीकशुदा बयान फाइल में है। कौन नहीं जानता कि ऐसे तस्दीकशुदा बयान कैसे वजूद में आते हैं। जब हमारा दावा है कि गवाह फर्जी है तो उसका बयान भी तो फर्जी ही होगा। That's preposterous. You can not hoodwink anybody by such heavy words. लेकिन क्वाइट। मैजिस्ट्रेट बोला, एंड लिसन। दोनों वकील चुप हो गए। उन्होंने मजिस्ट्रेट की तरफ देखा। क्या वो कथित चश्मदीद गवाह इस वक्त कोर्ट में मौजूद है? मैजिस्ट्रेट बोला।
नो your honour, सरकारी वकील बोला। क्या उसे कोर्ट में पेश किया जा सकता है? जरूर। कितनी जल्दी? सरकारी वकील हिचकिचाया। क्या आज ही पेश किया जा सकता है? Yes your honour. Lunch break के बाद तक इस केस की सुनवाई मुलतवी की जाती है। तब पुलिस के इन मुलजिमों के खिलाफ चश्मदीद गवाह को अदालत में पेश किया जाए। Next case. Lunch के बाद जो गवाह पेश किया गया वो एक कोई 40 साल का व्यक्ति था जो कि सूरत से ही दक्षिण भारतीय लगता था। उसने कोर्ट को बताया कि उसका नाम देवन नायर था और वो फैब इंडिया में मुलाजिम था। इतवार के दिन सरकारी वकील ने पूछा, शाम के वक्त भगवानदास रोड पर आप क्या कर रहे थे? आगा खान हाल में फैब इंडिया की सेल लगी है, उसने जवाब दिया। वहां अपनी ड्यूटी खत्म करके घर की बस पकड़ने के लिए बस स्टैंड पर खड़ा था। वहां आपकी कहाँ ड्यूटी थी? पहली मंजिल के उस हाल में जिसमें फैब इंडिया की सेल थी। फैब इंडिया तो दिल्ली और एनसीआर में बहुत जगह है। आपकी मुलाजमत कहाँ है? जनपथ पर। वहां भी फैब इंडिया का शोरूम है? जी हाँ, हाल में खुला है। पहले कहाँ थे? I object, ये गैरजरूरी सवालात है। प्रतिपक्ष का वकील बोला। मैजिस्ट्रेट ने सहमति में सिर हिलाया। बस ये आखिरी सवाल। बोला। खान मार्केट में। गवाह बोला। कहाँ रहते हैं? मयूर विहार। सरकारी वकील। इतवार शाम को जब आप भगवानदास रोड पर बस स्टैंड पर खड़े थे तो आपकी मौजूदगी में वहां क्या हुआ था? ऑब्जेक्शन। विपक्ष का वकील बोला, ये बहुत जनरल, बहुत वेग क्वेश्चन है। इनकी मौजूदगी में वहां कितना ही कुछ वाकया हुआ हो सकता है। मैं नहीं समझता कि कोर्ट की तब के वहां के हर वाक्य में दिलचस्पी होगी। मैजिस्ट्रेट का सिर फिर सहमति में हिला। Be specific mister public prosecutor, वो बोला। यस your honour, सरकारी वकील बोला, आपकी बस स्टैंड पर मौजूदगी में वहां एक I-20 car पहुंची थी जिसमें से दो युवक बाहर निकले थे। उन्होंने स्टैंड पर बस के इंतजार में खड़ी एक युवती को जरन दबोचा था, उसे कार में धकेला था और कार वहां से भाग निकली थी। आप इस वाक्य की तस्दीक करते हैं? गवाह का सिर सहमति में हिला। प्लीज जुबानी जवाब दीजिए।
मैं इस बात की तस्दीक करता हूँ। कार में कितने जने थे? 3, एक ड्राइविंग सीट पर और 2 पीछे थे जिन्होंने बाहर निकलकर लड़की को दबोचा था। आप कहते हैं कि क्योंकि कार का रुख आपकी तरफ था इसलिए आपने ड्राइवर की सूरत देखी थी? जी हाँ। अच्छी तरह से? जी हाँ। इतनी अच्छी तरह से कि आप उसे दोबारा देखते तो पहचान लेते? जी हाँ। गुड। अब इन 3 युवकों की तरफ देखिए जो बतौर उस केस के अभियुक्त यहाँ आपके सामने मौजूद हैं। देख रहा हूँ। अब ये बताइए कि क्या इनमें से कोई उस I-20 car का ड्राइवर था? नहीं था तो कौन था? सरकारी वकील एकाएक यूं ठिठका जैसे उसे बिजली का झटका लगा हो। अभी क्या बोला आपने? नहीं बोला। वो तो बोला, लेकिन किस बाबत बोला? इनमें से कोई उस कार का ड्राइवर नहीं था। What nonsense! आपने पुलिस द्वारा आयोजित आइडेंटिटी परेड में बतौर कार ड्राइवर इनमें से एक की शनाख्त की थी। शनाख्त की थी, लेकिन इनमें से एक की नहीं की थी। तो किसकी की थी? जिसकी मैंने शनाख्त की थी वो यहाँ नहीं है। ये कैसे हो सकता है? कैसे हो सकता है कि मेरे को नहीं पता कैसे हो सकता है। जो पता है वो ये है कि आइडेंटिटी परेड में जिसकी मैंने शनाख्त की थी वो यहाँ नहीं है। सरकारी वकील, तुम्हारा। हाँ, अब मैं जा सकता हूँ। मैं शोरूम से 1 घंटे की छुट्टी लेके आया। नहीं, नहीं जा सकते, इतनी जल्दी यहाँ से तुम्हारी खलासी नहीं हो सकती। I object. विपक्ष का वकील बोला, Mister public prosecutor is trying to intimidate the witness. वो खुद अपने गवाह को धमकाने की कोशिश कर रहे हैं। Objection sustained. Magistrate बोला, तुम्हें उन पुलिस वालों के रूबरू किया जा सकता है जिनकी मौजूदगी में तुमने इन तीनों में से एक की शनाख्त की थी।
कीजिए, तब वो पुलिस वाले ही मेरे बयान की तस्दीक करेंगे कि जिस शख्स की मैंने शनाख्त की थी वो इन तीनों में से कोई नहीं है। फिर भी तुम्हारी खलासी। I am sorry your honour. तुम भूल रहे हो कि तुम्हारे बयान पर आधारित, बल्कि यूं कहो कि तुम्हारा ही मुहैया कराया हुआ अभी एक सबूत और है पुलिस के पास। कौन सा सबूत? I-20 car का रजिस्ट्रेशन नंबर जो तुमने अपने बयान में कहा तुमने साफ देखा था और जिसे पहले तुमने अपनी याददाश्त में और फिर अपने मोबाइल के नोट्स में महफूज किया था, DLUCC 7034, जो कि इनमें से एक की फैमिली कार है। क्या नंबर बोला? DLUCC 7034। कुछ गड़बड़, गवाह बड़बड़ाया। उसने जेब से अपना मोबाइल निकाला और जल्दी जल्दी उसके की पैड पर उंगलियां चलाने लगा। आप गलत नंबर कोट कर रहे हैं। फिर मोबाइल पर से सिर उठाता बोला, जो कार नंबर यहाँ मेरे मोबाइल के नोट्स में दर्ज है वो ये नंबर नहीं है जो आपने बोला। जो कार नंबर मेरे पास रिकॉर्डेड है वो DLUCC 7043 है। यही तो मैंने बोला। नहीं बोला, आपने 7034 फीट बोला। जो नंबर मैंने देखा और नोट किया था वो 7043 फीट था। तुम्हारे से नोट करने में चूक हुई। जो नंबर तुमने पुलिस के पास अपने स्वेच्छा से दिए तस्दीकशुदा बयान में दर्ज कराया था वो 7034 फीट था। मुझे नहीं पता पुलिस ने क्या दर्ज किया, मैंने 7043 फीट ही बोला था। तुम्हारी साइन स्टेटमेंट फाइल में है, तुम उससे नहीं मुकर सकते। मेरा बयान हिंदी में दर्ज किया गया था, मैं मलयाली हूँ, मैं हिंदी सिर्फ बोल सकता हूँ, लिख पढ़ नहीं सकता। जो अब कह रहे हो। सरकारी वकील भड़कने को हुआ, वो पुलिस को क्यों न बोला? बोला था सर, बोला था। गवाह यूं बोला जैसे फरियाद कर रहा हो। उन्होंने कहा था कोई फर्क नहीं पड़ता था, उन्होंने मेरा बयान मुझे पढ़कर सुनाया था, मैंने उसे ठीक पाया था इसलिए साइन कर दिए थे। लेकिन अब तुम अपने ही तस्दीकशुदा बयान में खामी निकाल रहे हो। बयान में कार नंबर गलत दर्ज हो गया था तो तब क्यों न बोले?
क्योंकि तब नंबर के दो डिजिट्स की जक्स्टापोजिशन मेरी पकड़ में नहीं आई थी। ये तो अब पकड़ में आई जब आपके बोले नंबर को मैंने अपने नोटेड नंबर से कंपेयर किया। तुम झूठ बोल रहे हो, सरकारी वकील गरजा। तुम अंडर ओथ झूठ बोल रहे हो। I can't understand what's going on, your honour. विपक्ष का वकील भी उतनी ही बुलंद आवाज में बोला, मेरे फाजिल दोस्त अपने ही गवाह को झूठा करार दे रहे हैं। ये सरकारी गवाह है। सरकारी वकील गुस्से से बोला, इसकी बाबत आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं। जरूरत है, इसकी गवाही पर मेरे क्लाइंट्स की आइंदा जिंदगी का दारोमदार है। जब ये कहता है कि पुलिस ने बेध्यानी से गलत नंबर रिकॉर्ड किया है तो गलत कहता है, नाजायज कहता है। पुलिस से ऐसी बेध्यानियां होने लगे तो चल चुका पुलिस का महकमा। ह्यूमन एरर की कहीं भी कभी भी गुंजाइश होती है। मैनुअल काम में अनजाने में ऐसी गलती हो जाना कोई बड़ी बात नहीं। ये अपने पुलिस को स्वेच्छा दिए बयान से भी तो मुकर रहा है। नहीं मुकर रहा। कैसे नहीं मुकर रहा? अभी इसने कहा या नहीं कहा कि बतौर I-20 car driver इन तीनों मुलजिमों में से ये किसी को नहीं पहचानता। कहा, बराबर कहा, लेकिन क्यों कहा? क्योंकि इसने गीता पर हाथ रख कर सच बोलने की कसम खाई है। He took the oath that he will speak the truth, the whole truth and nothing but the truth. अब ये पुलिस और पब्लिक प्रोसिक्यूटर की सहूलियत के लिए कसम नहीं तोड़ सकता, झूठ नहीं बोल सकता। मैं और मेरे क्लाइंट्स इसके धन्यवादी हैं कि इस वक्त ये पुलिस को माफिक आने वाली गवाही देने की जगह अपने विवेक के हवाले गवाही दे रहा है। बतौर गवाह इसने एकाएक जो करवट बदली है उसका इसके विवेक से कोई रिश्ता नहीं है। I can lay any bet upon it that he has been reached. Mister public prosecutor. विपक्ष के वकील के बोलने से पहले ही खुद मैजिस्ट्रेट ने ऐतराज जाहिर किया। I am sorry, your honour. सरकारी वकील भुनभुनाया, but I must submit that this witness has suddenly turned hostile. इस बिना पर पुलिस की तरफ से मैं मुलजिमों के 2 हफ्ते के रिमांड की दरख्वास्त पेश करता हूँ। मैं इस दरख्वास्त का प्रबल विरोध करता हूँ। विपक्ष का वकील बोला, your honour ने देखा ही है कि कैसे पुलिस का मेरे क्लाइंट्स के खिलाफ खड़ा किया गया केस कोर्ट में नहीं ठहर पाया है, ठहर पाना तो दूर।
कैसे उनके अपने ही गवाह के कंडक्ट से वो छिन्न भिन्न हो गया है। जब कोई केस ही नहीं है तो रिमांड का क्या मतलब? कोई केस बनाना ही है तो अपने गवाह के खिलाफ बनाए जो सरकारी वकील साहब दावा करते हैं कि होस्टाइल हो गया है, परजुरी पर उतर आया है। मैं कोर्ट से पुरजोर दरख्वास्त करता हूं कि मेरे क्लाइंट्स को या तो बाइज्जत बरी किया जाए या पेंडिंग केस तुरंत जमानत पर छोड़ा जाए। मुलजिमों को इस वार्निंग के साथ जमानत मिल गई कि वो वक्ती थी, पुलिस द्वारा रिवाइज्ड पिटीशन दाखिल किए जाने की सूरत में खारिज हो सकती थी। शाम को 7 बजने को थे जबकि विमल जनपद पहुंचा। फोन करके वो पहले ही मालूम कर चुका था कि वहां फैब इंडिया का शोरूम शाम 7 बजे बंद होता था। वो भीतर दाखिल होने लगा तो गार्ड ने उसे टोका, क्लोजिंग टाइम हो गया है साहब। मालूम है भाई, विमल मीठे लहजे से बोला, मेरी बीवी अभी अंदर है इसलिए जाना है। गार्ड ने उसे भीतर चले जाने दिया। एग्जिट डोर वहां से थोड़ा परे था, इसलिए एंट्री पर के गार्ड को नहीं मालूम होने वाला था कि जब वो वहां से रुखसत हुआ था तो बीवी साथ थी या नहीं। भीतर उसने देवन नायर को तलाश किया। वो गारमेंट्स के एक रैक के करीब अकेला खड़ा था। लंबे डग भरता विमल उसके करीब पहुंचा। हल्लो, वो बोला। नायर ने सिर उठाया, उसके चेहरे पर उलझन के भाव आए। मैं कौल, अरविंद कौल, जनसत्ता का रिपोर्टर। रिपोर्टर? हाँ, आज सुबह मैं पटियाला हाउस में उस कोर्ट में भी था जहां बतौर गवाह तुम्हारी पेशी थी। अच्छा, सुबह भी और लंच के बाद भी। वजह? इस केस को अपने अखबार के लिए शुरू से मैं कवर कर रहा हूँ। यहाँ कैसे आए? तुम्हारे से मिलने आया। मालूम था मेरी जॉब यहाँ है। भाई, कोर्ट में तुमने खुद बताया था कि तुम फैब इंडिया में मुलाजिम थे और उसके जनपद पर नए खुले शोरूम में ड्यूटी करते थे। ओह हाँ, सॉरी, मैं भूल गया था। Never mind. मेरे से क्यों मिलना चाहते हो? तुम्हारी गवाही ने कोर्ट में अच्छी खलबली मचाई थी, उसी सिलसिले में कुछ सवालात है मेरे जेहन में जो मैं तुम्हारे सामने रखना चाहता हूँ। तुम अखबार वाले हो, मैं पब्लिसिटी नहीं चाहता। मेरे भाई, उससे तुम अब नहीं बच सकते। तुमने कोर्ट में बयान दिया है, इसलिए सब कुछ ऑन रिकॉर्ड है, पब्लिक डोमेन में पहले से है। अच्छा, फिर तुम्हारे बयान में ऐसा क्या है जो पुलिस से नहीं जाना जा सकता है? पुलिस तो ऐसे मामलों में मीडिया को बाकायदा भाव देती है, तो उन्हीं के पास जाओ। तुम नाउम्मीद करोगे तो जाऊंगा ही करोगे, वो सोचने लगा। मैं तो ये सोच के तुम्हारे पास आया था कि शाम का वक्त है, एक एक ड्रिंक शेयर करेंगे। नायर की आंखों में चमक आई। गुड। घूट का रसिया था और छोटी मोटी बात भी कर लेंगे। ऐसा? हाँ, अब बोलो क्या कहते हो? बाहर चलो, मैं 5 मिनट में फारिग होके आता हूँ। शुक्रिया। नाम क्या बताया था तुमने अपना? कौल। अरविंद कौल। आता हूँ। 5 मिनट से पहले नायर शोरूम से निकलकर उसके करीब पहुंचा। विमल ने चेहरे पर फर्जी मुस्कराहट लाकर उसका स्वागत किया। कहाँ चलें? नायर ऐसी आत्मीयता से बोला जैसे मुद्दत से विमल को जानता हो। तुम्हारे तो पड़ोस में ही बार है भाई, विमल बोला, यहीं चलते हैं। देख लिया? हाँ, यहाँ बरामदे में खड़ा तुम्हारा इंतजार कर रहा था तो देखा ना। हमारी तरह ये भी नया खुला है, ज्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं है। हो भी तो क्या है, दोस्तों में एक्सपेंसेस नहीं देखे जाते। दोस्त हो न? उसके चेहरे पर अनिश्चय के भाव आए। अरे अभी नहीं है तो बार में जाके बैठेंगे तो हो जाएंगे। गुड, आओ। बार फैब इंडिया से 3 इमारत परे फर्स्ट फ्लोर पर था, जो कि शाम की उस घड़ी लगभग खाली था। वो दोनों बार से विपरीत दिशा में एक तन्हा टेबल पर जाकर बैठे। आपसी मशवरे के बाद विमल ने 100 पाइपर्स का आर्डर दिया। दोनों ने चीयर्स बोला। आज के जमाने में, विमल अर्थपूर्ण स्वर में बोला, सरेरा हुए नौजवान लड़की के अगवा के केस में गवाह बनना हौसले का काम है। है तो सही।
वो अनमने भाव से बोला, जबकि सुना है कि उस वक्त बस स्टैंड पर कई लोग मौजूद थे। हाँ भाई। तुम पुलिस के पास पहुंचे या पुलिस तुम्हारे पास पहुंची? पुलिस कैसे पहुंचती? किसी के खुद के बताए बिना उन्हें कैसे मालूम होता कि कौन तब बस स्टैंड पर मौजूद था? ठीक। तो तुम गए पुलिस के पास? हाँ। फौरन? फौरन तो नहीं, अगले रोज शाम को। पहले तो मैं यही सोचता रहा कि मुझे क्या, फिर मेरे अंदर से आवाज उठी कि हर कोई यही सोच ले मुझे क्या, तो कैसे कभी कोई मुजरिम पकड़ा जाए। क्रिमिनल क्राइम करे और छुट्टे घूमे, ये तो ठीक नहीं। ठीक। फिर अखबार में खबर पढ़ी कि छतरपुर के रास्ते से उस अगवा लड़की को अधमरी हालत में उठाकर अस्पताल पहुंचाया था और पता लगा कि उसके साथ सामूहिक बलात्कार हुआ था। तब मेरे से न रहा गया। मैंने 100 नंबर पर फोन किया और अपनी आइडेंटिटी रिवील की। 5 मिनट बाद तिलक मार्ग थाने से उस सब इंस्पेक्टर का, जो कि उस केस का इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर था, मेरे पास फोन आ गया। मैं थाने जाकर उससे मिला और बाकायदा अपना बयान रिकॉर्ड कराया, जिसकी बिना पर पुलिस ने उन 3 लड़कों को गिरफ्तार किया। हाँ, लेकिन गड़बड़ हुई, ऐसी गड़बड़ हुई जो कि फौरन जाहिर भी न हो पाई। मुझे तो कोर्ट में अपने बयान के वक्त ही मालूम हुआ कि वारदात वाली कार के रजिस्ट्रेशन नंबर के मामले में मेरे कहने में और पुलिस के दर्ज करने में फर्क आ गया था। नंबर के 2 डिजिट्स में उलटफेर हो गया था। बयान तो सुना है रिकॉर्ड किया जाता है, मैंने भी सुना है, लेकिन मेरा बयान रिकॉर्ड नहीं किया था। एक क्लर्क ने साथ बैठकर उसे तहरीरी तौर पर दर्ज किया था। शॉर्टहैंड में, मेरे ख्याल से लॉन्ग हैंड में, क्योंकि बीच बीच में उसने मुझे कई बार टोका था और किसी न किसी बात को दोहरा कर बोलने को बोला था। इसी वजह से कार का नंबर लिखने में उलटफेर हुई। जाहिर है बयान रिकॉर्ड किया गया होता तो ऐसा न होता। तब रिकॉर्डिंग को दोबारा सुनकर तस्दीक की जा सकती थी कि असल में तुमने क्या कहा था। बयान रिकॉर्ड नहीं किया गया था। बहरहाल ये दिलचस्प और काबिले गौर बात है कि तुम्हारे बयान की वजह से ही वो लड़के गिरफ्तार हुए और तुम्हारे बयान की वजह से ही रिहा हुए।
हाँ, ऐसा हुआ, लेकिन मेरी इसमें क्या गलती थी? जब कोर्ट में मेरे सामने ये बात जाहिर हो गई थी कि पुलिस की लापरवाही से मेरा बताया नंबर यूं दर्ज हुआ था कि 2 डिजिट्स में उलट फेर हो गई थी। मैंने वारदात वाली कार का नंबर DL 7 UCC 7043 बोला, उन्होंने DL 7 UCC 7034 दर्ज किया। उन्होंने अपने दर्ज किए नंबर के मुताबिक I-20 car को ट्रेस किया तो आगे वो 3 लड़के गिरफ्तार हुए, जिनमें से एक के बाप की वो कार थी। तुम वक्त रहते उस उलट फेर को पुलिस की जानकारी में ला पाए होते तो न वो गिरफ्तारियां होती और न कोर्ट में पुलिस की किरकिरी होती। मैं कैसे लाता? मुझे कैसे मालूम पड़ता कि मेरा बयान दर्ज करने के दौरान पुलिस से क्या बंगलिंग हुई थी? ये बात भी ठीक है। पुलिस को ये बात हजम हो गई कि उनके यहाँ हुई क्लैरिकल मिस्टेक की वजह से ही सब गड़बड़ हुई थी। कहाँ हजम हो गई? वो तो पटियाला हाउस में ही मेरे गले पड़ गए, तमाम बंगलिंग के लिए मुझे जिम्मेदार ठहराने लगे, पकड़ के तिलक मार्ग थाने ले गए। अरे क्यों? बोले, मोटर व्हीकल्स रजिस्ट्रेशन के रिकॉर्ड से अब उस दूसरी कार को ट्रेस किया जाएगा जिसका नंबर मैंने कोर्ट में बताया था, और वारदात वाली कार को अब मैं उस नंबर वाली कार बता रहा था। फिर कार मालिक के जरिए नए सस्पेक्ट्स को हिरासत में लिया जाएगा, जिनकी की मेरे को शिनाख्त करनी होगी। की कहा कि होती तो मैं यहाँ तुम्हारे सामने बैठा होता। क्या हुआ? दूसरी कार तो फटाफट ट्रेस कर ली गई, लेकिन वो I-20 न निकली। अरे सब इंस्पेक्टर फिर गले पड़ने लगा कि अगर मैंने वो कार नंबर EL UCC 7043 देखी थी तो मैंने उसे I-20 क्यों बताया था जबकि वो स्विफ्ट थी। क्या जवाब दिया? वही जो सीधा था, सच्चा था, मुनासिब था। मैं मामूली हैसियत का आदमी हूँ, मैं कारों के बारे में खास क्या जानता हूँ। जो कार मैंने देखी वो मुझे I-20 लगी, मैंने I-20 बोल दिया, यानी अंदाजे से बोला। नहीं, बिल्कुल अंदाजे से तो नहीं बोला। यहाँ इस ब्लॉक के बाहर ही पारविफग है, आते जाते रोज कारें दिखाई देती हैं, इसलिए मैं I-20 को पहचानता था। वारदात वाली कार पर मार्का लिखा न देखा। कैसे देखता? उस कार का मेरी तरफ मुंह था, पीठ होती तो देखता ना। मार्का तो बैक पर होता है, फ्रंट पर तो होता नहीं।
कार आगे बढ़ी थी या यू टर्न लेकर भागी थी? आगे बढ़ी थी। तब बैग दिखाई दी होगी। हाँ, लेकिन तब मेरा मार्के की तरफ ध्यान नहीं गया था। हम भाई, जब मुझे मालूम था वो I-20 थी तो खास मार्के की तरफ ध्यान न जाना क्या बड़ी बात थी? क्या बड़ी बात थी? अरे मैं तुमसे पूछ रहा हूँ और मैं तुमसे पूछ रहा हूँ, तुम क्या पूछ रहे हो? और ड्रिंक्स ऑर्डर करें? अच्छा वो, हाँ प्लीज। विमल ने रिपीट का ऑर्डर दिया जो तुरंत सर्व हुआ। थाने से तुम्हारी जल्दी खलासी हो गई, इसका मतलब है कोई नई गिरफ्तारियां नहीं हुई? हाँ। वजह? वो कार किसी गवर्नमेंट एग्जीक्यूटिव की थी जो किसी मेजर रिपेयर जॉब की वजह से शनिवार सुबह से मोतीबाग की एक वर्कशॉप में खड़ी थी जहां की वो रहता था। रंग? रंग क्या? भाई रंग स्विफ्ट का। अच्छा वो ग्रे। कैसे मालूम? जब पुलिस ने उस गैराज में खड़ी कार के मेक के बारे में बोला था तो रंग के बारे में भी बोला था। ग्रे? स्टील ग्रे नहीं? फर्क होता है? होता तो है। स्याह सफेद जैसा? नहीं, ऐसा तो नहीं। तो कैसा? मोटे तौर पर तो दोनों रंग एक ही जैसे लगते हैं। जो नहीं जानता ग्रे और स्टील ग्रे दो रंग होते हैं, वो तो उसे ग्रे ही बोलेगा। तो फिर और क्या पता लगा स्विफ्ट के बारे में? वो हिचकिचाया। Oh come on please. बकौल इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर, कार का मालिक रिटायरमेंट की एज के करीब पहुंचता एक उम्रदराज शख्स था जिसका एक ही बेटा था जो इंग्लैंड में रहता था। भाई इस सिनेरियो पर गौर किया जाए तो पुलिस को तो तुम्हारी नंबरों की अनजाने में हुई उलट फेर की कहानी हजम नहीं हुई होनी चाहिए। उसकी भवें उठी। वारदात में लिप्त I-20 की अपनी शिनाख्त को तुमने कोर्ट में नकार दिया, जो नई संभावना पेश की वो संभावित न निकली, I mean feasible न निकली। तो फिर चश्मदीद गवाह काहे के हुए तुम?
विमल को पहले लगा कि वो आवेश में आने लगा था, फिर वो खुद को काबू करता लगा। फिर उसने अपने गिलास में से विस्की का एक घूंट भरा और चिंतित भाव से बोला, वो सब इंस्पेक्टर भी इसी बात को लेकर भड़क रहा था। ये भी तुम्हारे हक में एक अच्छा इत्तफाक हुआ कि स्विफ्ट लाइट कलर की आई 20 से मिलते जुलते कलर की निकली, किसी डार्क कलर की जैसे कि रेड, ब्लू, डस्ट निकलती तो तुम्हारी गवाही में बड़ा फच्चर पड़ जाता। कहानी गवाही तुम्हारी अपनी जुबान में स्याह सफेद जैसा फर्क पड़ जाता। नंबरों में उलट फेर को तो तुमने जैसे तैसे जस्टिफाई कर लिया, रंगों में जमीन आसमान के फर्क को कैसे जस्टिफाई कर पाए होते? उसने जवाब न दिया। तुम्हारा क्या ख्याल है, आखिर हुआ क्या था? मेरे ख्याल से तो वो कठिन स्वर में बोला, कार का नंबर देखने और उसे अपने मोबाइल पर नोट करने के बीच मेरे से ही कोई चूक हुई थी, मेरे से ही कोई डिजिट अनजाने में गलत पंच हो गया था। यानी असल में अभी कोई तीसरा ही नंबर था। एक नंबर तुमने देखा, एक तुमने नोट किया और एक गलत पंच किया। नो? अब क्या बोलूं? तुम कहते हो सब इंस्पेक्टर भड़क रहा था, तुमने उनका केस बिगाड़ा, बतौर चश्मदीद गवाह पुलिस के किसी काम न आए, कोर्ट में पुलिस की फिर किरकिरी का बायस बने, फिर भी आजाद कर दिए गए। वो भी इतनी जल्दी कि यहाँ आकर अपनी ड्यूटी करने लगे। अब क्या बोलूं, मैं खुद हैरान हूँ कि जल्दी छूट गए। हाँ, पकड़े तो वो मुझे नहीं रह सकते थे, क्योंकि मैं तो मुजरिम नहीं, मैंने तो कोई जुर्म नहीं किया, लेकिन वहां के तल्ख माहौल से मुझे साफ लग रहा था कि आधी रात तक भी बिठाए रखते तो कोई बड़ी बात न होती, फिर भी जाने देते तो इस वार्निंग के साथ जाने देते कि अगले रोज मैंने फिर हाजिर होना था। कैसे जल्दी छूट पाए? बोला ना, मैं खुद हैरान हूँ। वो सब इंस्पेक्टर बुरी तरह से मेरे पर गरज बरस रहा था, खा जाने को पड़ रहा था। फिर एक हवलदार ने आकर बताया कि कोई उससे मिलने आया था। वो उठ के गया तो आधे घंटे बाद लौटा तो काफी हद तक शांत था। बोला, मुझे इस वार्निंग के साथ जाने दिया जा रहा था कि मैं कहीं गायब न हो जाऊं, आइंदा चंद दिन पुलिस को हमेशा अवेलेबल रहूं। कुछ सोचा तो होगा कि कैसे सब इंस्पेक्टर के मिजाज ने पलटा खाया। भाई, सोचा तो सही पर सूझा कुछ नहीं। उस सब इंस्पेक्टर ने तुम पर ये इल्जाम न लगाया कि तुमने दबाव में आकर अपना बयान बदला था? दबाव? कैसा दबाव?
जैसा कोर्ट कचहरियों में दूसरी पार्टी के गवाहों के खिलाफ रुतबे और रसूख वाले लोग आम आजमाते हैं, मुखालफत में गवाही दी तो जान से मार डालेंगे, बहन बेटी पर अत्याचार करेंगे वगैरह। सब किताबी बातें हैं, फिल्मी बातें हैं, हकीकी बातें हैं। है तो मुझे इस हकीकत की कोई खबर नहीं। सरकारी वकील ने कोर्ट में साफ कहा था। क्या क्या कहा था? The witness has been reached. मुझे नहीं मालूम इसका क्या मतलब होता है। क्यों, पढ़े लिखे नहीं हो? ग्रेजुएट हूं। तो फिर वही, नहीं मालूम। नहीं मालूम तो मालूम कर लो। इसका मतलब है गवाह को अपने बयान से फिरने के लिए मजबूर किया गया था, कोई दबाव डालकर उसको परजुरी के लिए तैयार किया गया था। विमल ने एक क्षण अपलक उसे देखा, फिर बोला, मतलब भी नहीं मालूम। खामखा लगता है तुम्हें परजुरी का। अभी तुमने कहा था तुम मुजरिम नहीं, तुमने कोई जुर्म नहीं किया। ठीक कहा था। Perjury is a crime. झूठी गवाही देना अपराध है। होगा मुझे क्या? तुम्हें होना चाहिए। तुम्हारे अपने बयान से फिरने की वजह से ही वो लड़के जमानत पा गए। नॉनसेंस। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मैंने जो किया अपने विवेक के, अपने बेटर जजमेंट के हवाले किया, रिश्वत के हवाले किया। पहले जैसे बात उसकी समझ में न आई, फिर एकदम भड़का क्या बोला, रिश्वत खाकर तुमने अपना बयान बदला ताकि उन लड़कों के खिलाफ खड़ा केस ढेर हो जाता। रिश्वत ने ही उस सब इंस्पेक्टर का मिजाज बदला जो तुमने खुद कहा कि थाने में बुरी तरह से तुम्हारे गले पड़ रहा था, जिनके हाथों तुम बिके और परजूरी के लिए तैयार हुए। वो लोग जानते थे कोर्ट में तुम्हारे अपने रिकॉर्डेड एंड एंडोर्ड बयान से फिरते ही केस ने कोलैप्स कर जाना था और फिर पुलिस का कहर तुम पर टूट पड़ना था। पैसे के दबाव में आके तुमने झूठ बोला, डंडे के दबाव में आके तुम सच उगल सकते थे, इसलिए जैसे तुम्हें सेट किया गया था वैसे तुम्हारे इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को भी सेट किया जाना जरूरी था। अब समझ में आया कि वो गरजता बरसता सब इंस्पेक्टर क्यों एकाएक शांत हो गया था।
तुम कौन हो? बोला तो था। क्या बोला था? फिर बोलो। मीडिया पर्सन हूँ, जनसत्ता का रिपोर्टर। अपना I card दिखाओ। I card by chance आज मेरे पास नहीं है, विजिटिंग कार्ड दो, अब ये न कहना वो भी नहीं है। विमल की जेब में अपने मेहरबान योगेश पांडे का, जो कि सीबीआई के महकमे में एंटी टेररिस्ट स्क्वाड का डिप्टी डायरेक्टर था, एक विजिटिंग कार्ड था, सरकारी नियम के अनुसार जो बाइलिंगुअल था, यानी उसकी एक साइड में उसका परिचय अंग्रेजी में था और दूसरी साइड में हिंदी में था। उसने जेब से वो कार्ड निकाला और सावधानी से हिंदी वाली साइड से उसे नायर को थमाया। नायर ने कार्ड पर निगाह डाली। योगेश पांडे कार्ड पर से पढ़ता वो बोला, deputy director, what the hell? तुमने तो अपना नाम अरविंद कौल बताया, खुद को जनसत्ता का रिपोर्टर बताया। सॉरी। विमल ने हाथ बढ़ाकर बड़ी सफाई से कार्ड उसके हाथ से निकाल लिया। राम कार्ड। आज मेरे से गलती पर गलती हो रही है, लगता है विजिटिंग कार्ड भी घर रह गए। सॉरी अगेन, कौन हो तुम? वो तीखे स्वर में बोला, घबराओ नहीं, वो नहीं हूँ जो तुम समझ रहे हो। क्या समझ रहा हूँ मैं? पुलिस वाले ऐसे पेश नहीं आते, उनको अपने डंडे पर बड़ा गुमान होता है, इसलिए पूछते नहीं, कबुलवाते हैं। फिर तुम्हारे केस में तो अब चोर चोर मौसेरे भाई वाली मसल चरितार्थ है, अफसर भी बिका हुआ, गवाह भी बिका हुआ, तो कौन किसके खिलाफ कुछ करेगा? खरदार, गुस्से में वो उठकर खड़ा हो गया। खरदार, जो मुझे बिका हुआ कहा। अच्छा भाई, लीज पर किया हुआ सही, मैं जाता हूँ। वो यूं लंबे डग भरता वहां से रुखसत हुआ जैसे वापस घसीट लिया जा सकता हो। शाम 8:30 के करीब विमल घर लौटा। नीलम व्याकुल भाव से बोली, क्या हुआ? आज देर लगा दी इतनी? छुट्टी के बाद कहीं अटक गया था थोड़ी देर के लिए। विमल बोला, क्यों अटक गए थे? बोलता हूँ। महक रहे हो, कहीं इसी वजह से तो? हाँ है ये भी वजह। बोला न, बोलता हूँ, जरा चेंज कर लूँ, हाथ मुंह धो लूँ, फिर बोलता हूँ। तब तक खाना लगाऊं?
अभी रुक जा, जरा चैन से बैठने दे, रिलैक्स करने दे, फिर ठीक है। विमल बेडरूम में घुस गया। 10 मिनट बाद ड्राइंग रूम में वो और नीलम एक सोफे पर अगल बगल बैठे हुए थे। विमल ने उसे बताया कि भगवान दास रोड वाले केस में सुबह कोर्ट में क्या बीती थी, फिर शाम को अपनी सरकारी गवाह देवन नायर से मीटिंग की बाबत बताया। ओ नीलम बोली, तो वो लड़के छूट गए? हाँ, फिलहाल तो छूट ही गए, लेकिन साफ जाहिर हो रहा है कि बरी भी हो जाएंगे। तुमने देखा उन्हें? तुम्हारा क्या ख्याल है? निर्दोष है? मेरा ख्याल पूछती है तो नहीं। तीनों सूरत से शोहदे लग रहे थे, बिगड़े हुए मुश्टंडे, भड़के हुए सरकारी सांड। कोर्ट में खड़े थे फिर भी न विनीत थे न भयभीत थे, पूरी तरह से निडर थे और सूरत से उद्दंडता साफ झलकती थी। बड़े घरों के होंगे। मैंने मालूम किया था, सिर्फ एक जो आई 20 कार वाला था और जिसका नाम अमित गोयल था, पैसे वाले बाप का बेटा है। उसके बाप का पहाड़गंज में टिम्बर का बड़ा कारोबार है और परिवार नोएडा के सेक्टर 15 में एक बड़ी कोठी में रहता है। बाकी दो अपर मिडिल क्लास से हैं, लेकिन अमित गोयल के जिगरी हैं, चमचे होंगे। चमचे जिगरी ही होते हैं, अगरचे की हमउम्र हों। तुम कोर्ट क्यों गए? उनकी सूरतें देखने के लिए। क्यों भला? अरे हम भी तो इतवार शाम की उस वारदात से चश्मदीद गवाह थे। मैं सोच रहा था कि शायद मैं किसी को पहचान पाऊं। पहचान पाए? नहीं। शुक्र है, वरना नया सयापा खड़ा हो जाता, जाके गवाह बन जाते उनके खिलाफ। तू बनने देती? नहीं, हरगिज नहीं। ऐसे मामलों में गवाही देने के लिए आगे आना और यूं मुल्क के कायदे कानून के हाथ मजबूत करना हर नेक शहरी का फर्ज होता है। नेक शहरी का ना क्या मतलब है भाई तेरा? तुम तो अभी नेक शहरी इन मेकिंग हो, मेकिंग कंप्लीट होने में अभी टाइम है।
क्या बात है, आजकल अंग्रेजी बहुत झाड़ने लगी है। अरे प्राणनाथ, तुम्हारे ऑफिस चले जाने के बाद सारा दिन टीवी ही तो देखती हूँ। टीवी से ढाई अक्षर अंग्रेजी के सीख लिए तो अंग्रेज थोड़े ही हो जाऊंगी। अंत पंत रहूंगी तो तुम्हारी मिडिल फेल बीवी ही पास। शुक्र शुक्र, कभी तुम्हारे मुंह से भी मेरे लिए पास निकला और कभी तेरे अपने मुंह से अपने लिए फेल निकला। बहरहाल मैं ये कह रही थी कि फर्ज निभाया न अपना एक नेक शहरी ने। हाँ, लेकिन ऐन वक्त पर मुकर गया। तुम्हें क्या पता मुकर गया? अगर वो लड़के साधारण हैसियत वाले घरों के होते तो न कहता कि मुकर गया, लेकिन एक का बाप साहिब जायदाद है, कैसे वो अपनी औलाद को सजा होने दे सकता है? सजा बाप की मर्जी से होती है। आज जैसे मुल्क का निज़ाम चल रहा है, उसमें बाप अगर पैसे वाला है तो हाँ, उसकी उसी की मर्जी से होती है। लेकिन वो चश्मे वाला गवाह, चश्मदीद गवाह, वही वो भी तो है, बिक गया। तुम्हें क्या पता? अपने इकबालिया बयान से मुकर गया तो और क्या हुआ? तुम्हें क्या पता मुकर गया? अरे साफ जाहिर हो रहा था, सरकारी वकील ने साफ कहा कि he was reached. वो क्या होता है? कुछ नहीं समझती साली, वैसे कहती है मिडल पास हूँ। शुक्र है फिर पास कहा। अब बोलो रीच्ड क्या होता है? बिक गया, रिश्वत खा गया, पैसे से खरीद लिया गया, इसलिए परजुरी पर उतर आया। कौन सी जूड़ी? जूरी नहीं, जुरी, परजुरी। कोर्ट में शपथ लेकर बयान से फिरने को, झूठ बोलने को कहते हैं। हाय राम, ऐसे आदमी को सजा नहीं होती? सजा का प्रावधान है मुल्क के कायदे कानून में, लेकिन आज तक तो परजुरी की सजा किसी को हुई नहीं। हमारे लोअर कोर्ट्स में गवाहों का पुलिस को दिए अपने तस्दीकशुदा बयान से फिर जाना रोजमर्रा के वाकयात हैं। एक राजनेता के खिलाफ केस में तो 2, 4, 10 नहीं 80 गवाह बयान से फिर गए थे। कोई अनपढ़ होने की दुहाई देता है तो कोई कहता है कि पुलिस ने मारपीट के बयान हासिल किया, पर असल में सबने सामर्थ्यवान की सामर्थ्य का मजा चखा होता है या चांदी का जूता खाया होता है। इस केस का गवाह तो मॉडर्न था, पढ़ा लिखा था, लेकिन मलयाली था। इस बात की आड़ लेकर बोला उसे हिंदी नहीं आती थी, बयान हिंदी में दर्ज था जिस पर पुलिस के कहने पर उसने साइन कर दिए थे। वो नहीं जानता था उसके साइनशुदा बयान में हिंदी में क्या लिखा था। बयान उसे पढ़कर सुनाया गया था और उसके पास ये जानने का कोई जरिया नहीं था कि जो उसे पढ़कर सुनाया जा रहा था वही उसकी तहरीर के तौर पर दर्ज था। झूठा खसमानखाना। बिल्कुल, किसी को कोई भाषा नहीं आती तो बयान उस भाषा में दर्ज किया जाने का प्रावधान है जो उसे आती हो। बयान किसी भी भाषा में दर्ज किया गया हो, गवाह को साइन करने के लिए उसके बयान का उस भाषा में अनुवाद मुहैया कराया जाता है जो वो जानता समझता हो। वो मलयाली गवाह मांग कर सकता था कि उसका बयान उसे इंग्लिश में या मलयाली में मुहैया कराया जाए। क्यों न कहा? क्योंकि हिंदी उसे आती थी। हिंदी में दर्ज बयान को पढ़कर ही उसने उस पर साइन किए थे। तुम्हें क्या पता? वो तुम्हारे लिए अजनबी था, वो तुम्हें जानता तक नहीं था। जनवाया न जबरन। अच्छा, तभी तो घर लौटने में देर हुई। शाम को मैं उससे मिला था और उसको कल्टीवेट करने के लिए मैंने उसके साथ घूंट लगाया था, इसी वजह से तो घर लौटने में देर हुई। तुम्हें क्या जरूरत पड़ी थी? यूं ही थोड़ी उत्सुकता जागी थी मन में उसके बारे में, सोचा शांत कर लूं। सुबह कोर्ट पहुंच गए, शाम को चश्मदीद गवाह से मुलाकात करने पहुंच गए। मुझे आसार अच्छे नहीं लग रहे। कमली है तू, ऐसा है तो मेरे अखबार पढ़ने पर, टीवी तू देखने पर पाबंदी लगा दे और ऑफिस भी मेरे साथ चलाकर। हटो, ऐसा कहीं होता है? तो चुप कर और सुन मैं क्या कर रहा हूँ। अच्छा, उसे हिंदी आती थी, इस बात की तस्दीक मैंने खुद की। कैसे? मैंने उसे खुद को जनसत्ता का रिपोर्टर बताया था। शुरू में तो ये बात उसने सहज ही मान ली, लेकिन बाद में वार्तालाप के दौरान जब माहौल थोड़ा तल्ख हो उठा तो वो मेरे को I card दिखाने को बोलने लगा। मैंने बहाना बनाया कि I card Jansatta का। बाई।
चांस घर रह गया था तो बोला विजिटिंग कार्ड दूं। मैंने उसे पांडे जी का एक कार्ड थमा दिया जिसकी एक साइड हिंदी में थी। उसे हिंदी न आती होती तो उसे न पता चलता कि उस पर क्या छपा था, जबकि उसने तो फौरन ऐतराज किया कि वो किसी जनसत्ता के रिपोर्टर का कार्ड नहीं था, वो किसी डिप्टी डायरेक्टर योगेश पांडे का कार्ड था। क्या मतलब हुआ इसका? हिंदी खूब आती थी खसमाखाने नू। बिल्कुल। अब बोल, जाहिर है कि नहीं है कि हिंदी में दर्ज बयान को पढ़कर ही उसने एक अच्छे नागरिक की तरह अपना फर्ज समझकर साइन किए और उसका अपने बयान से मुकरने का जरूर तब कोई इरादा भी नहीं था। जाहिर है बाद में किसी बड़ी रकम की पेशकश हुई तो वो परजुरी के लिए तैयार हो गया। ये भी उसे पैसे वाले बाप के आला दिमाग वकीलों ने सबक दिया होगा कि किस बिना पर वो अपने पुलिस को दिए बयान से फिरता तो उसका कुछ न बिगड़ता। तभी उसने कार के नंबर में फच्चर डाला और ये दावा किया उसे हिंदी नहीं आती थी। नंबर तुम कहते हो उसके मोबाइल में दर्ज था, और जो मोबाइल में दर्ज हो बाद में जरूरत के मुताबिक उसको बदला तो जा नहीं सकता। खर दिमाग। कौन सा दिमाग? वो नर दिमाग, नर यानी मर्द, मादा से दर्जे में ऊंचा दिमाग। औरत का? हाँ। मेरा? अगर तू औरत है तो हाँ। अच्छा, तुम्हें नहीं पता मैं औरत हूँ? है तो सही, लेकिन मर्दानी, झांसी वाली रानी। तुमने कुछ और कहा था, मेरे ख्याल से खर कहा था। अरे नहीं, खर कहा था, खर दिमाग कहा था। अब बोलो, खर का क्या मतलब होता है? अब छोड़ न, जरूर कोई खराब मतलब होता है, वरना तुमने कहा ही ना होता। थोड़ा और पढ़ लिख जाती, मैट्रिक ही पास फेल कर लेती तो जानती होती। कोई बात नहीं, इस मामले में अभी एक मौका है मेरे पास। वो कौन सा? सूरज बड़ा होगा। नीलम अरमान से बोली। पढ़े लिखेगा, 8वीं से आगे बढ़ेगा तो जो वो स्कूल से पढ़ के आया करेगा वो मुझे पढ़ाया करेगा। न 9 मन तेल होगा, न राधा नाचेगी। क्यों नहीं होगा? छोटा सोहल क्या अनपढ़ निकलेगा मेरी तरह? विमल हंसा। तुम असल बात से मेरा ध्यान भटकाने के लिए दाएं बाएं की लंबी लंबी छोड़ रहे हो। असल बात?
सरदार जी, अगर भीतर कहीं फिर खबरदार शहरी करवटें बदल रहा है तो उसे थपक कर वापस सुला दो। गहरी नींद, कुंभकर्ण से भी गहरी नींद, वरना वादा खिलाफी होगी, जो मैं जीते जी तुम्हें नहीं करने दूंगी। बड़ी सख्त हाकिम है। इस एक मामले में तो बराबर हूँ। तू हर मामले में सख्त हाकिम बन, नीलम कौरे, मुझे कोई ऐतराज नहीं। हाँ, नीलम मुदित भाव से बोली, ये टोन ठीक है, ये मूड ठीक है। सूरज क्या कर रहा है? सो रहा है। जगा दे। अरे क्यों? उसके साथ पिता पिता खेलने का जी कर रहा है। पहले मेरे साथ पतित्ती तो खेल लो, उसमें टाइम है अभी, जा लेके आ, लाती हूँ। सोमवार को तीनों युवकों को कोर्ट ने बाइज्जत बरी कर दिया। आदत के मुताबिक पुलिस ने फैसले के खिलाफ अपील करने की घोषणा की। विमल जानता था ऐसे मामलों में पुलिस की वो स्टैंडर्ड प्रतिक्रिया थी। अमूमन ऐसी अपील कभी नहीं होती थी। बाकी का हफ्ता उस अमन शांति से गुजरा जिसको दिल्ली के बाशिंदे अमन शांति मानते थे, यानी चेन स्नैचिंग की घटनाएं अक्सर हुई। स्नैचर्स ने नई स्ट्रेटेजी अख्तियार की कि मॉर्निंग वॉक करने वाली अधेड़ और वृद्ध महिलाओं को झपटमारी का शिकार बनाया। किसी भी वारदात में कोई चेन स्नैचर पकड़ा न गया। इक्का दुक्का पकड़ा गया तो सिर्फ इसलिए कि उसके शिकार ने दिलेरी दिखाई, उसे वारदात करके भागती मोटरसाइकिल से गिरा दिया और फिर खुद ही उसको भागने न दिया। लगता था कि चेन स्नैचिंग, पर्स स्नैचिंग जैसे वाकयात पुलिस की निगाह में पब्लिक में सिगरेट पीने या सरेरा मूत्र त्याग या बस में बिना टिकट सफर करने जितने लेवल के ही अपराध थे। कभी अपराधी पकड़ा नहीं जाता था। जनता की जागरूकता की वजह से कभी कोई पकड़ा जाता था तो पुलिस बड़े फैनफेयर के साथ मीडिया के जरिए घोषणा करती थी कि उस गिरफ्तारी के साथ उन्होंने 45 या 65 झपटमारी के केसों को हल कर लिया था। रोडरेज की वारदात आम थी, जिनमें से अधिकतर की रिपोर्ट भी दर्ज नहीं की जाती थी। ऐसी वारदातों के दौरान गोली चल जाना भी अब आम हो गया था। बतौर समाचार पत्र मंगोलपुरी के एक ऐसे केस में तो वारदात करने वाले नौजवान ट्रिपल राइडिंग कर रहे थे, किसी के भी सिर पर हेलमेट नहीं थी और वो निहायत खतरनाक तरीके से मोटरसाइकिल चला रहे थे।
एक स्कूटर सवार को उन्होंने ऐसे ओवरटेक किया कि वो गिरते गिरते बचा और फिर जानबूझकर मोटरसाइकिल उसके आगे आड़ी तिरछी दौड़ाने लगे, जबकि जिगजैग ड्राइविंग में भी चालान का प्रावधान था। स्कूटर सवार ने ऐतराज जताया और उसके सामने मोटरसाइकिल अड़ाकर उन्होंने उसे यूं जबरन रोका कि वो स्कूटर पर से गिर पड़ा। पीड़ित उनकी मोटरसाइकिल का नंबर नोट करने लगा तो एक ने उसको घूंसा जड़ दिया। उसने मोबाइल पर 00 नंबर पर कॉल लगाने की कोशिश की तो उसका मोबाइल तोड़ दिया। स्कूटर वाला फिर भी उनसे उलझता रहा तो एक ने गन निकाली और उस पर गोली चला दी जो कि संयोगवश उसकी जांघ में लगी। फिर तीनों फरार हो गए। सरेआम वो वाकया हुआ जिसमें उन छोकरों ने, गौरतलब है कि कितने ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन किया। Triple riding, without helmet riding, zigzag driving, causing obstruction to other drivers, unprovoked shooting. लेकिन किसी पुलिसकर्मी को वो सब दिखाई न दिया। वारदात के आधे घंटे बाद पुलिस मौकाए वारदात पर पहुंची और पीड़ित को अस्पताल पहुंचाया गया। अपराधियों को पकड़ने के लिए पुलिस क्या कर रही है? इलाके के सीसीटीवी कैमरों की फुटेज को स्कैन कर रही है। उन कैमरों की फुटेज की जिनमें से अधिकतर खराब पड़े हैं। पीड़ित के बयान देने लायक स्थिति में आने का इंतजार कर रही है। मंगोलपुरी थाने में केस रजिस्टर कर लिया गया है और इलाके की गश्त बढ़ा दी गई है। यानी पहले एक सिपाही ऐसे वाकयात की तरफ से पीठ फेर कर खड़ा होता था, अब दो खड़े होते हैं। स्नैचिंग और रोडरेज के बाद दिल्ली में सूरज डूबे सार्वजनिक स्थलों पर शरेआम शराब पीने का नंबर आता था। पुलिस की तमाम चेतावनियों के बावजूद जिस पर दिल्ली में कोई अंकुश नहीं था, अपने घर के करीब के पार्क में इवनिंग वॉक को निकले एक 70 साल के बुजुर्गवार ने 4 लोगों को शरेआम पार्क में शराब पीते देखा तो गुनाह किया जो टोका। उनकी उम्र का कोई लिहाज किए बिना, अपनी बेजा हरकत पर कोई शर्मिंदगी का इजहार किए बिना, चारों ने उन्हें बुरी तरह से धुना और मां बहन की गालियां देते भाग गए। अगले रोज या उसके अगले रोज फिर लौटने के लिए और ईव टीजिंग तो दिल्ली में जैसे कोई अपराध ही नहीं था। इस सिलसिले में पुलिस की राय हाजिर थी।
नागरिक अपनी हिफाजत खुद करना सीखें, अपने तमाम ज़रूरी कामकाज छोड़कर सेल्फ डिफेंस की क्लासेज अटेंड करें, जूडो कराटे की ट्रेनिंग लें और इंतजार करें अपने साथ वारदात होने का, ताकि उन्हें अपनी टोनिंग को आजमाने का मौका मिले। आखिर पुलिस एक नागरिक पर एक सिपाही तो नहीं तैनात कर सकती थी ना, न ही वो वारदात के दौरान पहले से मौका वारदात पर मौजूद हो सकती है। बेचारी हमदर्दी के काबिल पुलिस। बहरहाल दिल्ली चल रही है, माहौल ठीक है। फिर दिल्ली में एक नए अदद की जिंदगी में एकाएक एक बड़ा तूफान आया। सोमवार शाम 7 बजे के करीब विमल घर लौटा। उसने कार बाहर ही खड़ी की और कोठी के बरामदे में जाकर कार बैल बजाई। मेन डोर मेड ने खोला। ऐसा अमूमन नहीं होता था। मैडम कहाँ है? उसने भीतर दाखिल होते हुए सवाल किया। मार्केट गया। पीछे दरवाजा बंद करती क्रिश्चियन मेड अदब से बोली। अच्छा, क्या करने? बाबा का लैक्टोजन फिनिश, बाबा का सम टॉयलेट आर्टिकल्स फिनिश लेने का वास्ते गया। ओ, कब गया? Half an hour back. फिर तो अब तक आ जाना चाहिए था। किचन में सम ग्रोसरी आइटम्स भी मांगता था। ओ, ठीक है, मैं चाय बनाएं? अभी नहीं, मैडम आ जाए तो बनाना। Maybe a glass of water. Yes, please. Vimal bedroom में चला गया। कपड़े बदलकर वो ड्राइंग रूम में वापस लौटा तो सेंटर टेबल पर पानी का गिलास उसका इंतजार कर रहा था। मेड वहां नहीं थी। आधा घंटा गुजर गया। वो बेचैन होने लगा। उसने नीलम का मोबाइल बजाया। मोबाइल घर में ही बजा। बेडरूम में ड्रेसिंग टेबल पर पड़ा था। कोई बड़ी बात नहीं थी। घर से निकलते वक्त नीलम अक्सर मोबाइल पीछे भूल जाती थी। उसने मेड को आवाज लगाई। मेड उसके रूबरू हुई। अरे, एक घंटे से ऊपर हो गया, मैडम आई नहीं। मैं भी यही सोचता था। बाबा क्या करता है?
मेड दबे स्वर में बोली। सोता है, अभी 1 आवर नहीं उठने का। मैं मार्केट जाए? नहीं, तुम बाबा के पास ठहरो, मैं जाता हूँ। मेड ने सहमति में सिर हिलाया। फिक्रमंद विमल घर से निकला। मार्केट 1 किलोमीटर के फासले पर थी। उसने उन तमाम शोरूम्स का चक्कर लगाया जहां लैक्टोजेन और बच्चों के टॉयलेटरी के आर्टिकल्स उपलब्ध होते थे। नीलम उसे कहीं दिखाई न दी। एक अज्ञात आशंका से उसका मन लर्जने लगा। उसने घर की लैंडलाइन बजाई। मैडम लौटीन? मेड ने कॉल रिसीव की तो उसने सवाल किया। No sir. कहाँ चली गई? घर में लैक्टोजेन की क्या पोजीशन है? Finish sir. Okay, मैं करता हूँ कुछ। उसने एक केमिस्ट शॉप से 2.5 साल के बच्चे के लिए उपयुक्त लैक्टोजेन खरीदा और वापस लौटा। इंतजार आधा घंटा और गुजरा। अब विमल के लिए बेचैनी बर्दाश्त से बाहर होने लगी। उसने अजीत लूथरा के मोबाइल पर कॉल लगाई। This number is either switched off और प्रेजेंटली आउट ऑफ रीच। वो थाने पहुंचा। लूथरा अपने ऑफिस में नहीं था। तभी कॉरिडोर में उसके पहलू से एक हवलदार गुजरा। सुनो, वो व्यग्र भाव से बोला, लूथरा साहब कहाँ है? क्या काम है? वो व्यवसाय सुलभ रुक्ष स्वर में बोला, भाई फ्रेंड हूँ, मिलना है। ओ फ्रेंड है, फील्ड ड्यूटी पर है। कब लौटेंगे? लौटने का कोई टाइम मुकर्रर नहीं, अभी लौट सकते हैं। हो सकता है आधी रात तक न लौटें। ओ फ्रेंड है तो मोबाइल बजाइए ना। बजाया था, कॉल नहीं लगी। इधर कुछ दिनों से सिग्नल की प्रॉब्लम है, कभी कभार ऐसा हो जाता है, फिर बजाइए। विमल ने राय पर अमल किया। इस बार तुरंत जवाब मिला। विमल ने उसे बताया कि वो थाने में था और क्यों था। मैं लौट ही रहा हूँ, मेरे ऑफिस में बैठो। किसी ने टोका तो? पास कोई है? एक हवलदार है, बात कराओ। लूथरा की आवाज आई। हवलदार ने क्षण भर फोन पर बात की और फिर सादर ने।
उसे SHO साहब के ऑफिस में ले जाकर बिठाया। कोई ठंडा गर्म लेंगे? उसने पूछा। नहीं शुक्रिया, मेरा नाम दानवीर सिंह है, कोई जरूरत हो तो मैं गलियारे में दाईं ओर कोने के कमरे में हूँ। जरूर। वो चला गया। पीछे विमल बेचैनी से पहलू बदलता बैठा रहा। बार बार उसे पाइप का ख्याल आता था और हाथ जेब की तरफ बढ़ता था। बार बार उसे खुद को याद दिलाना पड़ता था कि वो धूम्रपान त्याग चुका था। 10 मिनट गुजरे। फिर लूथरा ने अपने ऑफिस में कदम रखा। टेबल के पीछे की अपनी चेयर पर बैठने की जगह वो विमल के पहलू में एक विजिटर्स चेयर पर बैठ गया। दोनों ने अपलक एक दूसरे का मुंह देखा, कहीं वाकफियत में चली गई हो। फिर लूथरा ने सुझाया, कैसी वाकफियत, इधर उसे कोई नहीं जानता। और कहीं? और कालिंदी कुंज योगेश पांडे रहते हैं, इतनी दूर वो बिना बताए नहीं जा सकती, वो भी शाम की इस घड़ी। कब से पता नहीं है। 9 बज गए हैं, 2 घंटे से ऊपर हो गए हैं। हम घर से छोटी मोटी परचेज के लिए मार्केट को निकली, वो कहीं और ही चल दे, ये नहीं हो सकता। और फिर वो भी कालिंदी, जो यहाँ से 27 किलोमीटर दूर है। फिर भी पूछ देखो। उसने कालिंदी फोन किया। नीलम वहां नहीं गई थी। हालांकि कोई दूरदराज की भी संभावना नहीं थी, फिर भी उसने अपनी वर्तमान बॉस शोभा शुक्ला के घर फोन किया, क्योंकि शुक्ला साहब अपनी जिंदगी में नीलम से वाकिफ थे। नीलम वहां नहीं आई थी, आता हूँ। लूथरा एकाएक उठ खड़ा हुआ। लेकिन विमल ने व्यग्र भाव से कहना चाहा, धीरज रखिए। वो आश्वासन सा देता बोला, मीडिया कितना भी दुष्प्रचार करे, दिल्ली में अभी इतनी बदधमनी नहीं है कि। चुप करो, आता हूँ। लूथरा लंबे डग भरता कमरे से निकल गया। 10 मिनट बाद वो वापस लौटा। मैंने दरियाफत किया है। वो वापस विमल के करीब बैठता बोला, पिछले 2 घंटों में इलाके में कोई एक्सीडेंट की या फौजदारी की वारदात नहीं हुई है। सेंट्रल कंट्रोल रूम से भी दरियाफत किया है, उनके पास शाम से इधर की कैसी भी कोई कंप्लेंट दर्ज नहीं हुई। हूँ।
मैं इलाके से पूछताछ करवाता हूँ, कोई खबर मिलेगी तो खुद पहुँचाऊंगा, आप घर जाइए। विमल ने मजबूती से इनकार में सिर हिलाया। आप मेरे सिर माथे हैं, लेकिन यहाँ बैठने को कोई फायदा नहीं, घर जाइए, हो सकता है मैडम अब तक घर लौट ही आई हो। विमल ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया। 11 बज गए। नीलम न घर लौटी, न तब तक उसकी कोई खोज खबर मिली। संयोग से उस रोज लूथरा की थाने में नाइट ड्यूटी थी। वो निरंतर विमल के संपर्क में था, लेकिन विमल के लिए कोई गुड न्यूज़ उसके पास नहीं थी। मेड विमल की मैडम की फिक्र में शरीक होना चाहती थी और उसके साथ जागना चाहती थी, लेकिन विमल ने उसे समझा बुझा कर सोने भेज दिया था, क्योंकि उसने सूरज का भी ख्याल रखना था। उस रात घर में खाना नहीं पका था। मेड ने शायद दिन का बचा खुचा कुछ खा लिया था या वो भी विमल की तरह भूखी थी, उसे नहीं मालूम था। 11:30 बजे विमल ने अपने लिए ब्लैक कॉफी बनाई, लेकिन उसका एक ही घूंट भर पाया। कॉफी उसके करीब पड़ी ठंडी होती रही। दोबारा उसने उसकी तरफ हाथ न बढ़ाया। 12 बजने को थे जबकि एकाएक काल बैल बजी। विमल चिहुक कर उठा। काल बैल ने मेड को जगा दिया था और वो दरवाजे की ओर बढ़ रही थी। मैं देखता हूँ, विमल बोला। मेड रास्ते में ठिठक गई। विमल ने जाकर मेन गेट खोला। जो नजारा उसे दिखाई दिया उसने उसकी रूह कपा दी। दरवाजे पर चौखट का सहारा लिए नीलम अंधड़ के हवाले दरख्त की तरह झूल रही थी। उसके कपड़े तार तार थे और चेहरा और जिस्म खून रिश्ती खरोंचों से भरा पड़ा था। उसकी आंखों में वीरानी थी और बाल यूं अस्त व्यस्त थे जैसे नोचे खसोटे गए हों। उसका निचला होंठ कटा हुआ था और बाईं आंख सूज कर बंद हो गई हुई थी। होठों की कोरों पर, चेहरे पर, गर्दन पर कई जगह खून सूख कर पपड़ी बन गया हुआ था। नीलम, हाहाकारी लहजे से विमल बोला। नीलम के मुंह से आवाज न निकली। उसका जिस्म यूं आगे को भरभराया कि विमल अगर उसे संभाल न लेता तो वो उसके कदमों में ढेर हो गई होती।
फ्रान, विमल चिल्लाया। लेकिन मेड पहले ही उसके करीब पहुंच चुकी थी। नीलम को बेडरूम तक ले जाने का हाल नहीं था। दोनों आजू बाजू से संभालकर उसे ड्राइंग रूम में एक सोफे पर डाला। नीलम का शरीर निश्चेष्ट हो गया, उसकी आंखें बंद हो गई, सिर्फ सांस धौंकने की तरह चलती रही। पानी, विमल बोला। पानी ला। मेड किचन की तरफ लपकी। डॉक्टर, अस्पताल, तुझे मेडिकल एड की जरूरत है। नहीं नहीं, बिना आंखें खोले वो हाफती सी बोली। लेकिन तेरी हालत। अस्पताल नहीं, लेकिन मैंने अस्पताल जाना होता तो चली गई होती। जैसे जैसे यहाँ पहुंची वैसे अस्पताल पहुंच गई होती। मेड पानी लाई। नीलम बहुत मुश्किल से एक घूंट पानी पी पाई। तू बुरी तरह से जख्मी है। विमल बोला। बुरी बुरी तरह से नहीं, ऊपरी खरोंचे हैं जो असमत पर ज्यादा है, जिस्म पर कम है। लेकिन बात तो समझो सर। विमल, इस हालत में मैं अस्पताल में होती तो वो क्या कहते हैं? हाँ हाँ, मेडिकोलीगल केस बनता, पुलिस आकर सवाल पूछती, तुम्हारे से भी ऐसी ऐसी जवाबदारी ठीक होती। मैं अरविंद कौल हूँ, पुलिस इस हकीकत से मुझे नहीं हिला सकती। मालूम, इसीलिए हम दिल्ली में हैं। लेकिन क्या फायदा हालत आ बैल मुझे मार जैसी करने की। फिर भी तुझे मेडिकल अटेंशन की जरूरत है, मैं यही इंतजाम करता हूँ। करना कर लेना, पर पहले मेरी सुनो। बोल। नहीं, पहले बोल, हुआ क्या? बोलूंगी बोलूंगी। माता भगवती भवानी की मेहर से घर आ गई ना। बोलूंगी, पर पहले कुछ और करो। क्या क्या? फ्रान को बोलो, बोलो मेरे लिए बात तैयार करे। तू इस हालत में नहाएगी, जरूरी है। लेकिन मैं असमत को ओझला नहीं कर सकती। लेकिन लेकिन जिस्म को तो ककर सकती। क्या हुआ तेरे साथ? अरे बोला न बोलूंगी, यकीन क्यों नहीं करते हो? तुमसे नहीं बोलूंगी तो और किससे बोलूंगी? लेकिन पहले हॉट बाथ, नहाए बिना मुझे चैन नहीं आएगा। मेरे जिस्म पर है हैवानों के खूनी पपंजों की छाप है, मेरे को उनसे मुक्ति पानी है। मेरी सुनो, फ्रान को बोलो बाथ टब को गर्म पानी से भर दे, मेहर करो। मेड को कहने की जरूरत न पड़ी, वो सब सुन रही थी। विमल की गर्दन सिर्फ एक बार हामी में हिली और वो बेडरूम की तरफ दौड़ चली। कोई चाय कॉफी पिएगी? नहीं, बाद में। हॉट वाटर बाथ तैयार होने में टाइम लगेगा, तब तक कुछ तो बता क्या हुआ, मेरी जान सूली पर टंगी है। अच्छा, इतना प्यार करते हो मेरे से? ज्यादा, कहीं ज्यादा, इतना कि बयान नहीं किया जा सकता। इस हाल में देखकर भी, इस हाल में देखकर ही तुम्हें मेरे से नफरत नहीं? हरगिज नहीं। गिला नहीं? बिल्कुल नहीं, अलबत्ता गुस्सा बहुत है मेरे लिए, उन वहशियों के लिए जिन्होंने तेरा ये हाल किया। अब वो चिल सरदार जी, चिल। विमल खामोश हो गया। मेरा जीवन धन्य हो गया कि माता रानी की कृपा से मुझे इतना बेपनाह प्यार करने वाला पति मिला। मुझ अभागन को और क्या चाहिए? ज्यादा मत बोल, तकलीफ होगी। होती है, पर तुम्हें सामने पाकर अब महसूस नहीं होती। मैं अपने साईं की छत्र छाया में पहुंच गई, मेरे सब दुख दूर हो गए। हे शेरा वाली माता, ये सपना न हो, सपना न हो। सपना है तो टूटे न, मैं नींद से जाग न जाऊं। तब मेड लौटी। विमल ने सिर उठाकर उसकी तरफ देखा तो उसने सहमति में सिर हिलाया। बात तैयार है, विमल बोला। मुझे वहां पहुंचा दो। दोनों ने मिलकर उसे मास्टर बेडरूम के बाथरूम में पहुंचाया। तू जा, विमल मेड से बोला। तू जा। विमल मेड से बोला, मैं यहाँ ठहरता हूँ। नहीं, नीलम ने तत्काल विरोध किया। नहीं, तुम भी जाओ। लेकिन कहना मानो। ठीक है, फ्रान यहाँ ठहरती है। नहीं, नीलम, अकेले में कुछ ऊंच नीच हो गई तो? कैसी ऊंच नीच? तेरी हालत बद है, तुझे बेहोशी आ सकती है। बाथटब में डूब जाऊंगी? ऐसा हो सकता है? नहीं हो सकता। ऐसा होना होता तो मैं घर लौटने लायक न बची होती। लेकिन मेरे या मेड़ के करीब रहने में हर्ज क्या है? नहीं। लेकिन डॉट, मैं जानती हूँ तुम्हारे मन में क्या है। तू जानती है? हाँ। क्या है? मैं ऐसे जान नहीं दूंगी, डूब के नहीं मरूंगी। मेरी ऐसी कोई मर्जी होती तो घर न लौटी होती, वहीं जान से चली गई होती जहां जान पर आवनी थी। अब बोलो, क्या कहते हो? विमल से जवाब देते न बना। मेरी किस्मत में अभी सुहाग का बहुत सुख पाना लिखा है, लिखा है ना? विमल का सिर मजबूती से सहमति में हिला। जब तक मैं अपनी आंखों से अपने बूटे को बाप सरीखा पेड़ बनता नहीं देख लूंगी, इस जहान से नहीं हिलूंगी। विमल खामोश रहा। जाओ। वो बाहर को बढ़ा। मेरे कोई कपड़े निकालकर बेड पर रख देना और खुद जाकर बैठक में बैठना, मेरे बुलाने पर आना, ठीक? विमल ने सहमति में सिर हिलाया। आधे घंटे बाद नीलम ने बेडरूम का दरवाजा खोला। इस दौरान तमाम अरसा विमल का मन किसी अज्ञात आशंका से लर्जता रहा। विमल लपक कर उसके करीब पहुंचा। उसने आशापूर्ण नेत्र से उसकी तरफ देखा। नीलम के सूजे होठों पर एक फीकी मुस्कान आई और लुप्त हुई। बैठ जा। नीलम की बाह थामता वो बोला। सोने को जी चाहता है। नीलम होठों में बुदबुदाई। नींद आ रही है? नहीं। आए तो सोना, अभी बैठ। वो सूरज, बैठ तो बोलता हूँ। सप्रयास विमल ने उसे बेड पर बिठाया। उसकी पीठ के पीछे दो सिरहाने लगाए। नीलम ने पांव समेट लिए और घुटनों पर ठोड़ी रख ली। विमल ने निहार कर उसे देखा।
उसके चेहरे पर, गर्दन पर, छाती पर, बाहों पर की खरोचे अब धूल मिट्टी से मुक्त हो गई थी, लेकिन एक आंख अभी भी इतनी सूजी हुई थी कि मुश्किल से खुल पाती थी। विमल ने वहां मौजूद इकलौती कुर्सी बेड के करीब खींच ली और उस पर बैठता बोला, मुलाकात जरूरी है। उसने इनकार में सिर हिलाया। तेरी डॉक्टर से? अरे और नहीं तो टिटनस का इंजेक्शन ही लगवाना होता है। कल देखेंगे, मुझे मालूम है वो 24 घंटे बाद भी लगवाया जा सकता है, तुझे मालूम है? हाँ, और मैंने एक पेन किलर खा लिया है, उससे मुझे बहुत राहत है। अंग्रेजी दवाइयों के बारे में कितना कुछ जान गई साली देसी मिडिल फेल। उस पर कोई प्रतिक्रिया न हुई, हमेशा की तरह उसने ऐतराज न जताया। भूख लगी है? उसने नया सवाल किया। नहीं। फिर भी कुछ खाएगी? हाँ। क्या? बोल, मैं अभी। उन दरिंदों का कलेजा। अनजाने में नीलम दांत किटकिटाने लगी। वो तेरे करने का काम नहीं, मैं छोड़ो। सूरज कैसा है? ठीक है, सोया हुआ है। क्या खाया उसने? मैं तो उसके लिए लैक्टोजेन लेने गई थी तो मैं ले आया था। तुम ले आए थे? हाँ, तेरी तलाश में निकला था ना। तलाश तो कामयाब न हुई, लेकिन बच्चे की जरूरत तो पूरी करनी थी ना। हूँ, तुमने क्या खाया? जो मेड ने बना दिया। क्या? अब ध्यान नहीं। यानी भूखे हो? अरे नहीं, मैं कुछ बनाती हूँ। उसने उठने का उपक्रम किया। पागल हुई है। विमल ने मीठी झिड़की दी। खबरदार जो हिली भी तो। अच्छा, वो अनिश्चित भाव से बोली। हाँ, अब बोल, क्या हुआ था? मुझे नींद आ रही है। शायद पेन किलर का असर है। हाँ, शायद। ठीक है, सो जा, लेकिन पहले थोड़ा हल्दी मिला।
गर्म गर्म दूध पी ले, सुना है जैसी तेरी हालत है उससे आराम आता है। पेन किलर से आ रहा है आराम भी और नींद भी। लेकिन कुछ बता तो सही, क्या हुआ था? सुबह, अभी हिम्मत नहीं। अच्छी बात है। एक प्रार्थना और है। हुक्म करो सरदारनी जी। आज मुझे अकेला सोने दो। क्या प्रार्थना है? ठुकराना नहीं, समझो चैम्बूर के दाता से की। कमाल है, बहकी बहकी बातें कर रही है। वजह तुम्हें मालूम है, दिल, दिमाग, शरीर, आत्मा सब छलनी है। अब बोलो, प्रार्थना स्वीकार हुई? रात को कुछ ऊंच नीच हो गई तो तुम दूर थोड़े ही हो। आवाजें देने लगूंगी, अगर मेद यहाँ फर्श पर सो जाए तो? नहीं नहीं, अब जिद छोड़ो। वो तो छोड़ दी। विमल उठ खड़ा हुआ। लेकिन नींद नहीं आएगी मुझे। क्यों? अकेले सोने की तो आदत है तुम्हें। सारी रात सस्पेंस रहेगा कि तेरे साथ क्या बीती। जो बीतनी थी बीत गई न, बुरी घड़ी गुजर गई न। मैं घर में हूं न, तुम्हारे करीब, अपने सूरज के करीब। अच्छी बात है, जाता हूँ। वो दरवाजे की तरफ बढ़ा, करीब पहुंचकर ठिठका, घूमा। उसने कातर भाव से नीलम की तरफ देखा। अब क्या है? नीलम अनमने भाव से बोली। इतना तो बता दे, तेरे साथ कुछ बुरा तो नहीं हुआ? ऐसा कुछ बुरा नहीं हुआ जो पहले कभी नहीं हुआ। साफ जवाब दे। साफ जवाब ही दिया है। अरे कोई बदली तो नहीं हुई? हुई न। चार जंगली जानवरों ने झिंझोड़ा, भंभोड़ा, निचोड़ा, गेंद की तरह अपने बीच उछाला। मेरा मतलब कुछ और था। यानी जो मैंने बोला वो किसी गिनती में नहीं आता। आता है, बराबर आता है, लेकिन मैं पूछ रहा था कि औरत की असमत गैरमर्द की परछाई से दागदार हो जाती है। सरदार जी, अब मैं कहूँ कि परछाई भी न पड़ी तो। जाता हूँ। 2 नवंबर मंगलवार। अगले रोज घर में एक अप्रत्याशित मेहमान का आगमन हुआ। 11 बजने को थे जबकि घर में कोमल ने कदम रखा।
विमल के किन्हीं एहसानों के तले दबी कोमल वो युवती थी हर संकट की घड़ी में जिसके पास सूरज को छोड़ा जाता था। विमल से हासिल हुए एकमुश्त पैसे से उसने विखरौली में, मुंबई में जहां की वो रहती थी, एक बुटीक शॉप खोल ली थी जो कि खूब चल निकली थी। वो विमल की बार बार शुक्रगुजार होती थी कि उसने उसे पतन के रास्ते से उबारा था, ऐसी जिंदगी से किनारा करने में मदद की थी जिसका आखिरी अंजाम बर्बादी के अलावा कुछ न था। सूरज उससे कितना हिला मिला था, इस बात का यही काफी सबूत था कि वो अभी चौखट पर ही थी कि सूरज दौड़कर उसके करीब पहुंचा और उसकी टांगों से लिपट गया। कोमल ने अपना ट्रैवल बैग हाथ से निकल जाने दिया और उसे गोद में उठा लिया। सूरज कसकर उसके गला लगा। तोमल, तोमल, उत्साह से दमकता वो बोला। कोमल ने उसके माथे पर एक चुंबन अंकित किया। ये तेरे को नाम लेके बुलाता है? विमल हैरानी से बोला। हाँ, कोमल बोली, वांदा नहीं, मेरे को अच्छा लगता है। पर दीदी कहाँ है? दीदी अभी देख। वो करीब खड़ी मेड की तरफ घूमा, सहमति से सिर हिलाती मेड मास्टर बेडरूम की ओर लपकी। 10 बजे विमल ने नीलम को जबरन जगाया था, क्योंकि तब उसका तलब किया एक डॉक्टर वहां पहुंचा था जिसने उसे टिटनस का इंजेक्शन दिया था और कुछ गोलियां दी थी। उसे और कुछ करने देने को नीलम तैयार नहीं हुई थी। डॉक्टर उसका फिजिकल एग्जामिनेशन करना चाहता था जिससे उसने साफ इनकार कर दिया था। नहीं वो अपनी घायलावस्था की कोई वजह बताने को तैयार हुई थी। डॉक्टर चला गया था तो उसने मेड का लाया हल्का सा नाश्ता किया था और तकियों के सहारे लेटकर फिर आंखें बंद कर ली थी। बैठ, विमल बोला। सूरज को लिए दिए कोमल एक सोफे पर ढेर हुई। विमल उसके सामने एक सोफा चेयर पर बैठा और बोला, कैसे आ गई? वो बोले तो। तभी मेड का सहारा लिए नीलम वहां पहुंची। तत्काल कोमल ने सूरज को गोद से उतारा और लपक कर नीलम के साथ बगलगीर हुई। नीलम के मुंह से घुटी सी कराह निकली। कोमल तत्काल पीछे हटी। तब जैसे पहली बार उसने नीलम का मुआयना किया। अरे, उसके मुंह से निकला, क्या हुआ? का कुछ नहीं। आप।
आप घायल लग रही हैं। नहीं नहीं, मामूली खरोचे हैं। पर हुआ क्या? मंदिर गई थी, उसकी सामने की संगमरमर की सीढ़ियां गीली थी, पांव फिसल गया। ओ, तू कैसे आ गई एकाएक? बोलती हूँ, आप पहले बैठ जाइए। दोनों अगल बगल एक सोफे पर बैठी। अब बोल। नीलम फिर बोली, कैसे आ गई? दिल किया। वो संजीदगी से बोली, सूरज से मिलने का बहुत दिल किया। सच्ची बोलती हूँ, अभी तक भी मुझे इसके बिना रहने की आदत नहीं हुई। कल तो बहुत ही दिल उदास हुआ, आज मॉर्निंग को जिस पहली फ्लाइट की टिकट मिली, चली आई, खबर तो करनी थी, सरप्राइज देने का था ना मुझे। सूरज को, इसको तो ये सरप्राइज बहुत रास आया है, लगता नहीं कि तेरे को आसानी से चला जाने देगा। मैं साथ लेके जाऊंगी ना। नीलम एक फीकी हंसी हंसी, फिर विमल की ओर घूमी। कोई ब्रेकफास्ट के लिए फ्रान को बोला? नहीं मांगता। विमल से पहले कोमल बोल पड़ी, एयरपोर्ट पर किया ना। फिर भी। फिर चाय, एक कप चाय खाली। पक्की बात? हाँ। नीलम ने मेड को इशारा किया, किसी आदेश की प्रतीक्षा में परे खड़ी मेड किचन में चली गई। और कैसा चल रहा है? पीछे कोमल बोली, दिल लग गया दिल्ली में। दिल वालों की दिल्ली में लग ही गया, विमल बोला। या, नीलम बोली, यूं कहो कि लगा लिया, जहां रिजक हो। ठीक, विमल बोला, रहना पड़ता है। अब बोल, कैसे आई एकाएक? वजह वही है जो मैं बोल चुकी, पर एक बात जोड़ने का। कौन सी बात? सूरज को साथ लेके जाऊंगी। क्या? इनकार नहीं सुनूंगी, लेकिन आपकी मर्जी हो तो आप सूरज को मेरे पास छोड़ सकते हैं। मैं मेरी मर्जी हो तो उसे साथ नहीं ले जा सकती। वो बात तो नहीं है, लेकिन जब वो बात नहीं है तो लेकिन किस लिए? अरे तेरे को जहमत होगी। आज तक हुई? विमल ने असहाय भाव से नीलम की तरफ देखा। जब आई ही सूरज को ले जाने के लिए है तो ले जाने दो।
तू रह लेगी उसके बिना? अरे कोई हमेशा के लिए तो नहीं ले जा रही। फिर भी सूरज से पूछो। अरे बच्चे से क्या पूछूं? पूछो। सूरज तोमल के साथ जाएगा? हाँ। सूरज का चेहरा खिल उठा। हाँ। मम्मी के पास कौन रहेगा? आप। कमाल है। तभी मेड चाय ले आई। तीनों ने छोटी मोटी बातें पूछते बताते चाय पी। आखिर कोमल ने खाली कप सेंटर टेबल पर रखा और बोली, सूरज को जाने के वास्ते तैयार कर दो। अरे विमल बोला, इतनी जल्दी? मेरी 5 बजे की फ्लाइट है, रिटर्न टिकट लेके आई। अरे जब आई है तो कुछ दिन हमारे पास रुकना था। बुटीक स्टोर में काम बहुत बढ़ गया है, सेल्स गर्ल्स के हवाले छोड़ के आई हूँ, मैं ज्यादा देर मुंबई से बाहर नहीं रह सकती। कमाल है। फ्रान। नीलम ने मेड को आवाज लगाई, सूरज का सामान पैक कर। Yes ma'am. विमल ने प्रतिरोध में मुंह खोला। नीलम ने अपलक उसे देखा। विमल ने तत्काल होंठ भींच लिए और परे देखने लगा। उस रात भी नीलम ने अकेले सोने की जिद की। विमल ने तीव्र विरोध किया। नीलम टस से मस न हुई। ठीक है, विमल हथियार डालता बोला, लेकिन अगर मेड के साथ कोई ऊंच नीच हो गई हो, मुझे जिम्मेदार न ठहराना। तुम पड़े। नीलम के माथे पर बल पड़े, वही कह रहे हो जो मैं समझ रही हूँ। हाँ। मत कहो, तुम्हें शोभा नहीं देता। अगर तुम्हें पति से दूर रहना शोभा देता है तो ठीक है, करना ऊंच नीच, मेरी तरफ से इजाजत है। विमल के जेहन में कभी अपने ही मुंह से निकले अल्फाज गूंजे, मैं एक शादीशुदा बाऔलाद शख्स हूँ, मैं सपने में भी अपनी बीवी से बेवफाई की कल्पना नहीं कर सकता। मेरा दिल, मेरी जान, मेरा जिस्म, मेरा सब कुछ मेरी बीवी का है और इनमें से किसी भी शय को कोई शेयर नहीं कर सकता।
ठीक है, प्रत्यक्षता वो धीरे से बोला। मुझे मालूम है, ठीक है। नीलम सप्रयास मुस्कुराई। मुझे तुम पर गर्व है, मुझे गर्व है कि मैं तुम्हारी भार्या। मेरी माता भगवती भवानी से सदा प्रार्थना है कि मैं जब भी मानव जन्म पाऊं, तुम्हें अपना पति पाऊं। उसकी आंखें नम हुई। विमल भी जज्बाती हुए न रह सका। कुछ क्षण खामोशी रही। चल, तुझे सुला के आऊं। फिर विमल बोला, या वो भी मंजूर नहीं? उठा के लेके चलो। वो मुदित मन से बोली, ताकि मुझे हमारी सुहागरात याद आ जाए। विमल ने आदेश का पालन किया। आधी रात को विमल की नींद खुली। कहीं खट खट की आवाज हो रही थी। उसने साइड टेबल पर पड़े टेबल लैंप का स्विच ऑन किया। आवाज फौरन बंद हो गई। घर में कहीं से एक चूहा घुस आया था, जो दिन में तो पता नहीं कहाँ गर्क हो जाता था, लेकिन रात को हरकत में आ जाता था। रोज ऐसा होता था। रोज वो सुबह पेस्ट कंट्रोल वालों को बुलाने का इरादा करता था और रोज भूल जाता था। अब नहीं भूलूंगा, दोहराया। वो उठकर खड़ा हुआ। दृढ़ता से उसने मन ही मन। चूहा उसे कहीं दिखाई न दिया। शायद रोशनी होते ही भाग गया था। कहा? बगल के कमरे में, जो कि मास्टर बेडरूम था, जहां नीलम सोई हुई थी। वो उठकर बगल के कमरे में पहुंचा। वहां निपट अंधकार था। विमल ने एक फुटलाइट ऑन की। चूहा उसे कहीं दिखाई न दिया। उसकी बेड की तरफ निगाह उठी। नीलम बेड पर नहीं थी। वो सकपकाया। शायद दृष्टिभ्रम था। उसने करीब जाकर टेबल लैंप का स्विच ऑन किया। नहीं, दृष्टिभ्रम नहीं था। डबल बेड खाली था, शायद टॉयलेट में। उसने उधर निगाह उठाई। नीम अंधेरे में भी उसे दिखाई दिया कि टॉयलेट का दरवाजा खुला था। फिर भी वो दरवाजे पर पहुंचा। टॉयलेट खाली था। कहाँ गई? खामोशी से उसने सारी कोठी का चक्कर लगाया। नीलम कहीं नहीं थी। मेन डोर बंद था। मेन डोर पर ऑटोमेटिक लॉक था जो दरवाजा भिड़काए जाने से ही सेट हो जाता था, लेकिन वो भीतर से चिटकनी भी चढ़ाते थे। चिटकनी गिरी हुई थी।
वो दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला। बाहर उसने गैराज में झांका। गेट पर आकर रात की उस घड़ी सुनसान पड़ी गली की दोनों दिशाओं में झांका, फिर वापस मास्टर बेडरूम में लौटा। ट्यूबलाइट का स्विच ऑन करके उसने वहां तीखी रोशनी की और कमरे में चारों तरफ निगाह फिराई। उसकी निगाह एक तकिए पर ठिठकी। वहां एक खुला कागज पड़ा था जो शायद किसी राइटिंग पैड पर से फाड़ा गया था। कागज पर शायद वजन के लिए कि उड़ न जाए टीवी का रिमोट रखा था। लंबे डग भरता वो बेड पर पहुंचा। हाथ बढ़ाकर उसने रिमोट के नीचे से कागज उठाया और उस पर सरसरी निगाह दौड़ाई। चिट्ठी उसके नाम। उसने कागज के निचले भाग पर निगाह डाली। नीलम की था। अत्यंत आंदोलित भाव से उसने चिट्ठी पढ़ी। लिखा, मेरे सरदार जी, भूले न होंगे कि कभी तुम मुझे और सूरज को, जो तब महज 20 दिन का था, आधी रात को सोते छोड़कर चल दिए थे, जब तुम्हें अपनी तमाम सजाएं उस एक इनाम के आगे हैच लगती थी जो वाहेगुरु सच्चे पातशाह ने नन्हे सूरज की शक्ल में तुम्हें दिया था। आज मैं तुम्हें सोता छोड़कर जा रही हूँ। कहाँ जा रही हूँ अभी मुझे खुद नहीं मालूम, लेकिन आखिर जहाँ जाऊंगी तुम्हें ढूंढे नहीं मिलूंगी। मैं कल रात ही चली गई होती, जो मेरे साथ बीती उसके बाद मैं घर ही न लौटी होती, अगरचे कि मुझे सूरज की फिक्र न होती। कोमल उसको ले गई और मैं अपना अगला बहुत बड़ा, बहुत अहम कदम उठाने के लिए आज़ाद हो गई। मेरे साईं, मैं तुम्हारे पैरों की बेड़ी हूँ जिससे अब तुम मुक्त हो और आगे कुछ भी करने के लिए आज़ाद हो। इस चिट्ठी के जरिए मैं तुम्हें अपनी हर कसम से मुक्त करती हूँ और गुरु महाराज के शब्दों में सिंहनाद करते तुम्हारी कल्पना करती हूँ। जाके बैरी सन्मुख जीवे, ताके जीवन को धिक्कार। मैंने तुम्हारी बात न मानी, अपनी बात मनवाई तो सुख शांति के लिए, जो लगता है हमारे नसीब में लिखी ही नहीं। तुमने बिल्कुल ठीक कहा था कि ये दुनिया एक ऐसा अत्याचार का डेरा है जहाँ कोई जान महफूज नहीं। मैं ही हकीकत को झुठलाती रही और खुद को भरमाती रही कि ये दुनिया आखिर इतनी बुरी नहीं। कल रात बड़ी शिद्दत से एहसास हुआ कि दुनिया इससे कहीं ज्यादा बुरी है।
मैं फिर दोहराती हूँ कि जो कसम मैंने तुम्हें दी थी मैं उसे वापस लेती हूँ। तुम्हें जो मुनासिब लगे वो करने के लिए तुम मेरी हर कसम, हर जिद, हर मनुहार से आज़ाद हो। मैं नहीं समझती कि गुरा दे सिंह का बाल भी बाका होगा, लेकिन फिर भी अगर कुछ हो जाए तो मैं तुम्हारी ही चिट्ठी का लिखा याद करूंगी। जब आऊं की अवध निदान बने, अथी ही रण में तू जूझ मरो मेरे सरदार जी। अगर तुम न रहे तो मैं मवाली की बेवा नहीं, जैसा कि तुम अक्सर कहते हो, शहीद की विधवा कहलाऊंगी। ऐसे शहीद की जिसने इंसाफ का परचम बुलंद रखने की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी, जिसने सिर दिया, आन बान शान न दी, धर्म का साका जिन किया, सीस दिया पर सिरड न दिया। मेरे मालिक, मैं तुम्हारी याद को हमेशा के लिए सीने में संजोए सूरज को बड़ा करूंगी और उसी राह पर चलने के लिए प्रेरित करूंगी जो जमाने की निगाह में गलत है, नाजायज है, लेकिन जिस पर उसका पिता अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक चला। मुझे जमाने की निगाह से कुछ नहीं लेना देना, अब मुझे अपने मर्द की निगाह से, अपने मर्द की सोच से मतलब है। जिस राह पर चलने से चार आदमियों का भला होता हो, वो राह गलत कैसे हो सकती है? जिस राह पर चलने से जालिम के जुल्म को अंकुश लगता हो, वो राह कैसे गलत हो सकती है? खालसा का धर्म है दुष्ट को मारना, दुष्ट को गालना, फिर खालसा गलत कैसे हो सकता है? ऐसे ही तो गुरु महाराज जी ने नहीं कहा, देह शिवा वर मोहे इह, सुख कर्मन तो कभू न टरो, न रो अरी सो जब जाई लरो, निश्चय करी अपनी जीत करो। माता भगवती न करे तुम्हें कुछ हो जाए, लेकिन अगर हुआ तो तुम्हारा बेटा, हमारा बेटा सरदार सूरज सिंह सोहल सन ऑफ सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल उसी राह का राही बनेगा जिस पर तुम हमेशा चले चलते रहे। और उसके पैरों में बेड़िया डालने वाला, उसे कसम देकर उस राह से डिगाने वाला कोई न होगा। जो लिखा है तुम्ही से सीखा है, कोई गलती हुई हो तो तुम्हें सूरज का सदका है, माफ कर देना। आखिरी बार तुम्हारी खतावार मिडिल फेल। नीलम कितनी ही देर वो चिट्ठी हाथ में थामे जड़ सा खड़ा रहा। रह रहकर उसकी निगाह बेड पर वहां उठ जाती थी। रात की उस घड़ी जहां नीलम को दीन दुनिया से बेचकर सोई पड़ी होना चाहिए था, कहाँ गई होगी। अनायास उसकी तवज्जो साइड टेबल पर पड़ी।
लैंडलाइन के फोन के करीब एक स्क्रैच पैड पड़ा था जिस पर कुछ लिखा था। करीब जाकर उसने स्क्रैच पैड उठाया और तहरीर का मुआयना किया तो पाया कि वो ऊपर नीचे लिखे दो लैंडलाइन नंबर थे। नीचे वाले नंबर को वो पहचानता था। वो इलाके के 24 आवर्स टैक्सी स्टैंड का नंबर था। उसने उसे खड़काया। घंटी बजती रही, कोई जवाब न मिला। दूसरा नंबर उसके लिए सर्वदा अपरिचित था। तनिक हिचकिचाते हुए उसने उस पर कॉल लगाई। Railway inquiry. रात की उस घड़ी भी तत्काल उत्तर मिला, हल्लो। वो संजीदा लहजे से बोला, ये कौन से रेलवे स्टेशन की इंक्वायरी है? नई दिल्ली रेलवे स्टेशन की। क्या जानना चाहते हैं? इस वक्त कहाँ की गाड़ी छूटने वाली है या अभी अभी छूटी है? कहीं की भी नहीं। सुबह 4:15 से पहले कोई आउटगोइंग ट्रेन नहीं है। कभी लॉन्ग रूट की कोई गाड़ी लेट हो जाती है। 4:15 बजे वाली ऐसी ही गाड़ी है, जम्मू चेन्नई एक्सप्रेस। रास्ते में ट्रैक पर एकाएक आई इमरजेंसी की वजह से 6 घंटे लेट है। ओ, रूटीन में अर्ली मॉर्निंग फर्स्ट ट्रेन कौन सी होती है? अमृतसर एक्सप्रेस 5:15 बजे छूटती है। आपने जाना कहाँ है? विमल ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। जल्दी से उसने सारे कमरे के हर सामान का जायजा लिया। एक ट्रैवल बैग और नीलम के बहुत थोड़े से कपड़े गायब थे। वार्डरोब में एक नंबर्ड लॉकर था जिसका 4 डिजिट कोड नीलम को भी मालूम था। उसने लॉकर खोला। भीतर काफी नकद रुपया मौजूद था, लेकिन उसे न लगा कि उसे छेड़ा भी गया था। नीलम के भारी जेवर भी वहां मौजूद थे। उसने फुर्ती से कपड़े तब्दील किए और जाकर मेड को जगाया। मैं जा रहा हूँ। ये टेम? वो नींद से भरी आंखें मिचमिचाती हैरानी से बोली। हाँ, काम ऐसा है कि नहीं मालूम मैं कब लौट पाऊंगा। ओ, मेरे को मैडम का ख्याल रखने का? मैडम घर में नहीं है। उसके चेहरे पर सख्त हैरानी के भाव आए। इसी वजह से जा रहा हूँ एट ऑलमोस्ट 1:30।
पीछे सब ख्याल रखना, काल बैल बजे तो दरवाजा देखकर सोच समझ कर खोलना, ओके? उसने सहमति से सिर हिलाया। लैंडलाइन की तरफ खास तवज्जो रखना, अगर बजे तो। I understand sir. Good. दरवाजा बंद कर ले। विमल ने बाहर जाकर गैराज से कार निकाली और वहां से रुखसत हुआ। बाहर गली सुनसान थी। रात को उधर एक चौकीदार होता था, लेकिन वो चार गलियों का इकलौता चौकीदार था। पता नहीं उस घड़ी कहीं था भी या नहीं। वो कहाँ था? कथित 24 आवर्स टैक्सी स्टैंड उसके रास्ते में ही था। वो वहां से गुजरा तो उसने स्टैंड को भा भा करता पाया। वहां न कोई टैक्सी थी और न स्टैंड के खोखे में कोई सोता जागता अटेंडेंट था। सुनसान सड़कों पर कार चलाता वो नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचा। कार को पार्किंग में डालकर बुकिंग विंडो से उसने एक प्लेटफॉर्म टिकट हासिल किया और भीतर दाखिल हुआ। जिस प्लेटफॉर्म पर उसके कदम पड़े वो पहला ही था, एक नंबर, जहां की दफ्तर, रेस्टोरेंट, वेटिंग रूम जैसे मुकाम भी थे। उसने करीब से गुजरते एक कुली को रोका और पूछा, जम्मू चेन्नई एक्सप्रेस जो बहुत लेट चल रही है, कहाँ आके लगेगी? एक नंबर प्लेटफॉर्म पर। 4:15 पहुंचेगी। जवाब मिला। एक नंबर प्लेटफॉर्म, वो तो यही है ना? हाँ। यहाँ सिर्फ महिलाओं के लिए कोई वेटिंग रूम है? है ना? कुली ने घूमकर एक तरफ इशारा किया। विमल उस दिशा में बढ़ा तो कुछ ही कदम चलने के बाद उसे एक दरवाजों पर लेडीज वेटिंग रूम लिखा एक साइन बोर्ड दिखाई दिया। वो उसके आगे ठिठका। उसने उसके बंद दरवाजे के एक पट को हौले से धकेल कर खोला और व्यग्र भाव से भीतर झांका। वो भीतर मौजूद थी। वो यूं बैठी हुई थी कि दरवाजे की तरफ उसकी पीठ थी, फिर भी फासले से भी नीलम को उसने साफ पहचाना। उसने विशाल वेटिंग रूम में निगाह दौड़ाई तो पाया नीलम के अलावा वहां और कोई नहीं था। उसने भीतर कदम डाला और खामोशी से चलता नीलम के सामने जा खड़ा हुआ। नीलम ने सिर न उठाया। वो हौले से खांसा।
नीलम पर कोई असर न हुआ। सत श्री अकाल सोहन्यो। नीलम ने चिहुक कर सिर उठाया। विमल पर निगाह पड़ते ही उसके नेत्र फैले। विमल आश्वासनपूर्ण भाव से मुस्कराया। तुम? नीलम के मुंह से निकला, यहाँ? हाँ जी, बुरे के घर तक पहुँचने का तो मुझे पुराना तजुर्बा है, अब भले के घर तक पहुँचना भी सीख लिया, यकीन नहीं आता। वो होठों में बुदबुदाई। मैंने इतनी एहतियात बरती किस लिए? जिससे जन्म जन्म का नाता बताती है, उससे इसी जन्म में विमुख हो जाने के लिए। अब क्या बोलूं? मैं बताऊं? वो खामोश रही। उसने बेचैनी से पहलू बदला। बोल, दारजी खड़े क्यों हो, बैठ जाओ। नीलम सकपकाई, फिर खामोशी से वो बेंच पर एक तरफ सरकी। विमल उसके पहलू में बैठ गया। उसने अपलक उसकी तरफ देखा। नीलम ने सिर न उठाया। मेरी तरफ देख, विमल साधिकार बोला। उसने सप्रयास सिर उठाया। कहाँ जा रही थी? उसने जवाब न दिया। जवाब दे, तैनू वाहे गुरु दी सौ, जवाब दे। पता नहीं। पता नहीं। टिकट कहाँ की ली? कहीं की नहीं। क्या? जब पता ही नहीं कहाँ जाना है तो कहाँ की टिकट लेती? तो जो भी गाड़ी रवाना होती उस पर सवार हो जाती। हाँ, बिना टिकट? वो फिर खामोश हो गई। टिकट सफर में भी बन जाती है, टीटी बना देता है। ये सोचा न? नहीं तो? खामोशी। लेकिन टिकट बिना। दाता, तेरे पास पैसे तो हैं टिकट के लिए। विमल ने एक क्षण जवाब का इंतजार किया, फिर सख्ती से बोला। उसने इनकार में सिर हिलाया। जवाब दे। घर में इतना पैसा था, लाना न सूझा। सूझा तो लाई क्यों नहीं? फिर खामोशी। विदाउट टिकट सफर, वो भी तेरे तेवरों से लगता है लॉन्ग रूट का अंजाम जानती है। उसने जवाब न दिया।
टीटी तुझे ट्रेन से उतारता और रेलवे पुलिस के हवाले कर देता। आगे तेरा मुकाम सिविल पुलिस का कोई चौकी थाना होता, और आगे क्या होता ये मालूम है या ये भी मुझे ही बताना पड़ेगा? क्या होता? वो तमक कर बोली। बुरा होता, बहुत बुरा होता। जो हो चुका उससे ज्यादा बुरा होता। विमल हड़बड़ाया। उसके बोल पाने से पहले एक अधेड़ व्यक्ति हाल में दाखिल हुआ। विमल को देखकर वो लपकता सा उसके करीब पहुंचा। ए, वो कर्कश स्वर में बोला, इधर क्यों बैठे हो? जानते नहीं ये लेडीज वेटिंग रूम है। भाई ये लेडीज मेरी बीवी है, फिर भी इधर नहीं बैठ सकते, चलो निकलो। हमने जरूरी प्राइवेट बात करनी है, थोड़ी देर बैठने दो। फिर नहीं, इजाजत नहीं, इधर सिर्फ लेडीज को इजाजत है। अरे 2 बजे हैं रात के, अब कौन आएगा यहाँ पर? पता लगता है ये भी तो आई है। यार तू तो चलो, उठो, इधर आओ। विमल के स्वर में एकाएक ऐसा अधिकार का पुट आया कि उस व्यक्ति से विरोध करते न बना, अनिश्चित। विमल एक एक सा वो विमल के सामने आकर खड़ा हुआ। मैंने थोड़ी देर यहाँ बैठना है, शब्द पर जोर देता बोला, क्योंकि बहुत जरूरी, बहुत प्राइवेट बात करनी है। इस घड़ी यहाँ न हमारे सिवाय कोई है, न किसी के आने की उम्मीद है। फिर भी कोई महिला आ गई तो उनके चौखट से भीतर कदम रखते ही मैं यहाँ से बाहर निकल जाऊंगा, समझ गया? हाँ। अब अभी भी तूने हुज्जत की। विमल का स्वर एकाएक ऐसा हिंसक हुआ कि वो व्यक्ति घबरा कर एक कदम पीछे रह गया तो हुज्जत करने लायक नहीं बचेगा। अब बोल, क्या कहता है? कोई कोई लेडीज आए तो बाहर। ठीक ठीक, 10 मिनट में जरूरी बात कर लो। 15। ठीक है, 15 मिनट बाद देखने आऊंगा। आना, हॉल खाली मिलेगा। वो चला गया। शुक्रिया, विमल पीछे से बोला। वो न घूमा न रुका। क्या ख्याल है तल्ख माहौल को नॉर्मल करने की नीयत से विमल नाहक बोला। मिनट बाद आएगा 15। नीलम ने इनकार में सिर हिलाया। क्यों?
एक क्षण को तुम्हारी आंखों में वो कहर झलका था जो अंडरवर्ल्ड में सोहल की शनाख्त माना जाता है, जो दुश्मनों के प्राण कपा देता है। कपा देता था। शेर शेर ही होता है, भले ही सोया हुआ हो। फिर दुश्मनों के न। हाँ, यहाँ तो कोई दुश्मन नहीं। यहाँ तो या तू है या मैं हूँ। वो तो है। औरत की असमत पर हाथ डालने वाले दोस्त तो नहीं कहला सकते। हाँ, वो तो दुश्मन हुए, बैरी हुए जो छुट्टे घूम रहे हैं। हाँ। क्या लिखा था चिट्ठी में? क्या लिखा था? जाके बैरी सम्मुख जीवे, ताके जीवन को धिक्कार। हाँ। तू चाहती है मेरे जीवन को धिक्कार? नहीं। तो बोल, क्या हुआ था? वो व्याकुल दिखाई देने लगी, पहलू बदलने लगी। तुझे तेरे साईं का वास्ता है, बोल। मेरी फजीहत की कहानी है, जुबान पर नहीं आती। मैं तेरा मर्द हूँ। मर्द औरत में सब साझा होता है, पति पत्नी में ऊंच नीच, घट बढ़, दुख सुख सब साझा होता है, उनमें दुई का भेद नहीं होता या होता है। उसने इनकार में सिर हिलाया। तू मेरी अर्धांगिनी है, आधे अंग पर प्रहार हो तो बाकी आधे अंग को कुछ महसूस नहीं होगा। होगा। तो दुराव कैसा, छुपाव कैसा? बोलती हूँ, सुनो। उससे अलग होकर नीलम संभल कर बैठी और सिर झुकाए बोली, मैं सूरज की जरूरत के सामान की खरीदारी के लिए मार्केट गई थी। जब घर से निकली थी तो सूरज कब का डूब चुका था, लेकिन माहौल में अभी कदरन रोशनी थी। खरीदारी में मुझे 15-20 मिनट लगे थे। वापसी के टाइम तक रात तारी हो चुकी थी। वापसी के रास्ते में एक सड़क पर स्ट्रीट लाइट्स काम नहीं कर रही थी। इस बात का एहसास जाती बार मुझे नहीं हुआ था। जाती बार वहां छोटी मोटी आवाजाही भी थी, लेकिन लौटती बार सड़क का वो हिस्सा बिल्कुल सुनसान पड़ा था। मैंने उस हिस्से में कदम डाला ही था कि एकाएक एक कार वहां पहुंची। ब्रेकों की चरचराहट के साथ मेरे करीब रुकी। एक साथ उसके 3 दरवाजे खुले, 3 जने बाहर निकले और उन्होंने मुझे दबोच लिया। मैं उनकी पकड़ में बुरी तरह से झटपटाई। खरीदारी के बैग पता ही न लगा कब मेरी पकड़ से निकल गए। चिल्लाने की कोशिश की तो किसी ने मुंह दबोच लिया और फिर उन्होंने मुझे उठाया, पलक झपकते कार में डाला।
खुद भी कार में सवार हुए और कार भाग निकली। कार की खिड़कियों पर पर्दे पड़े हुए थे और मैं पिछली सीट पर ऐसी पोजीशन में थी कि बाहर नहीं झांक सकती थी। कार काफी तेज रफ्तार से दौड़ रही थी और मेरे पास ये जानने का कोई जरिया नहीं था कि वो कहाँ से गुजर रही थी या किधर जा रही थी। फिर वो ठिठकी। फिर क्या? विमल व्यग्र भाव से बोला, आगे बोल। वो तीनों जंगली जानवरों की तरह मेरे पर टूट पड़े। कार में एक जना और था, वो कार चला रहा था, फिर भी बाज नहीं आ रहा था। वो भी हाँ, कभी भी एक हाथ बढ़ाता था और मुझे नोचने लगता था। दो बार कार कहीं टकराई, शायद रोड डिवाइडर से, और उलटने से बाल बाल बची। तब किसी ने घुड़क कर उसको बोला कि वो कार चलाने की तरफ तवज्जो दे, माल में उसका हिस्सा कहीं भागा नहीं जा रहा था। माल। कुछ क्षण खामोशी रही। वो तीन दरिंदे। फिर नीलम आगे बढ़ी। इस बात से भड़क रहे थे कि वो तीन थे, फिर भी मैं से उनके काबू में नहीं आ रही थी। पेश न चलती पाई तो मुझे मारने लगे, गंदी गंदी गालियां देने लगे, मेरे कपड़े उघाड़ने लगे। उसी हाथापाई के दौरान कभी पिछली एक खिड़की के पर्दे पर मेरा हाथ पड़ा और वो अपनी जगह से उखड़ गया। तब कभी कभार बाहर की रोशनी कार के भीतर पड़ने लगी, लेकिन वो इतनी वक्ती होती थी कि मैं ठीक से उनमें से किसी की सूरत न देख पाई। फिर तीनों में जैसे कोई समझौता हुआ, उन्होंने मुझे अगली और पिछली सीट के बीच कार के फर्श पर पटक दिया। दो जनों ने मेरे हाथ पांव जकड़ लिए, तीसरा मेरी छाती पर सवार हो गया और जबरन मेरे कपड़े मेरे जिस्म से अलग करने की कोशिश करने लगा। उस दौरान जो कार चला रहा था वो गोलीवजना अपनी सलाहें दे रहा था। क्या सिगरेट से दागो साली को, थोबड़ा तोड़ो ऐसा कि एकाध दांत उखड़ जाए, मिनरल वाटर की बोतल घुसेड़ दो, सीधी हो जाएगी बहन की। विमल अनजाने में दांत किटकिटाने लगा। फिर बड़ी मुश्किल से वो बोल पाया।
उनकी नई ताकत आजमाई मेरे पर कामयाब हो भी गई होती कि तभी बाहर से जोर जोर से हॉर्न बजने लगा। उनकी मनमानी को तब वक्ती अंकुश लगा तो मैंने तड़प कर हाथ पांव चलाए तो मेरी छाती पर चढ़ा लड़का परे जाकर गिरा और मेरे हाथ पांव भी बाकी दो की पकड़ से आज़ाद हो गए। तब एक बार बिना पर्दे वाली खिड़की से बाहर झांकने का मौका मुझे मिला तो मुझे बस एक झलक मिली कि उस कार के साथ साथ एक जीप दौड़ रही थी जिसमें कई जने सवार थे और वहीं लगातार हॉर्न बजा रहे थे। चेता रहे होंगे कि वो सब देख रहे थे, ऐसा ही जान पड़ता था। फिर उस बात से शाह पाकर मैं गला फाड़ कर बचाओ बचाओ चिल्लाई, लेकिन पता नहीं रफ्तार से दौड़ती बंद कार से बाहर मेरी आवाज़ पहुंची या न पहुंची। फिर किसी ने मेरे मुंह पर इतनी जोर का घूंसा जड़ा कि मेरी आवाज़ गले में ही घुट कर रह गई। फिर कोई बोला जीप वाले कॉल लगा रहे थे, कोई और बोला जरूर पुलिस को लगा रहे थे, तीसरा बोला कि आजकल रात के वक्त PCR van सड़कों पर बहुत घूमती थी, गश्त की ड्यूटी करती पुलिस की ऐसी कोई गाड़ी उनको घेर सकती थी और रुकने पर मजबूर कर सकती थी। जीप अभी भी बगल में दौड़ रही थी, जीप का हॉर्न अभी भी बज रहा था। फिर दूर कहीं सायरन गूंजा। कैसा सायरन? सायरन जैसा सायरन। अब ये पता नहीं कि पीछे कोई पुलिस की गाड़ी थी या एम्बुलेंस थी, लेकिन मेरे आत्ताइयों पर उसका असर अच्छा हुआ। जरूर ये पकड़े जाने की दहशत का ही नतीजा था कि कार ने एक तीखा मोड़ काटा। उस कोशिश में उसकी रफ्तार कम हुई तो उन्होंने जबरन मुझे चलती कार से बाहर धकेल दिया और कार हवा हो गई। मैं सड़क पर जाकर गिरी और कई कलाबाजियां खाने के बाद एक खड्ड में जाकर पड़ी। फौरन बाद मैं होश खो बैठी। दाता होश आया तो मैंने खुद को जीप में पाया। मैंने देखा कि जीप में चार नौजवान सिख लड़के सवार थे और एक मेरे मुंह पर पानी के छींटे मार रहा था। मैंने आंखें खोली तो वो मुझे तसल्ली देने लगे कि अब मैं सेफ थी और उन्होंने मुझे अस्पताल ले जाने की बाबत बोला। मैंने सख्त इनकार किया। वो बोले मैं चलती कार में से गिरी थी, मुझे ऐसी चोटें लगी हो सकती थी जिनकी मुझे अभी खबर नहीं थी। मैंने अपनी जिद बरकरार रखी कि मैं अस्पताल नहीं जाना चाहती थी क्योंकि मुझे नहीं लगता था कि मुझे कोई गंभीर चोट लगी थी, और कहा कि वो मुझे मॉडल टाउन के लिए किसी टैक्सी में सवार करा दें। वो लड़के इतने भले निकले कि मॉडल टाउन उनका रास्ता भी नहीं था, फिर भी मुझे घर पर छोड़ कर गए, कोठी के आगे गेट पर।
मेरी जिद पर वो तो मुझे सहारा देकर भीतर पहुंचाना चाहते थे। शेष भाग अगले एपिसोड में। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।